Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी दसवीं कक्षा के विद्यार्थियों का magnet brains hindi में दिल से स्वागत करती हूं और साथ ही साथ ये आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और प्रसन्नतापूर्वक अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे और साथ ही साथ अपने आप का ख्याल भी रख रहे होंगे। बेटा, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का वास होता है और हमें हमेशा अपने आप का ख्याल रखना है। I know कि आपकी परीक्षाएं आ गई हैं, एक मार्च को आपका एग्जाम है हिंदी का। तो आज आपके लिए लेकर आई हूं मैं MP board sample question paper solution 2022-23। तो इस पेपर में मेरे साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहना, ताकि किस तरह का आपका पेपर आ रहा है, किस तरह से प्रश्न पूछे जाएंगे, समय कितना है, पूर्णांक कितने हैं, किस तरह से सामान्य निर्देश दिए जाएंगे, उन सबको यहाँ पर एक एक करके मैं बहुत बारीकी से आपको बताने वाली हूँ। तो बस मैं चाहती हूँ कि आपका ध्यान यहाँ रहे। जब ध्यान यहाँ रहेगा तो आप परीक्षा हॉल में जब बैठेंगे और जब हिंदी की परीक्षा देंगे तो आपको वहां कुछ असहज सा महसूस नहीं होगा और आप बहुत आत्मविश्वास के साथ हिंदी की परीक्षा देंगे भी और बहुत अच्छे अंक भी प्राप्त करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं और चलते हैं हम प्रश्न पत्र के प्रथम पृष्ठ पर, जो कि कुछ इस तरह का होगा। ये है अभ्यास हेतु सैंपल प्रश्न पत्र, माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल, हाई स्कूल परीक्षा 2022-23, हिंदी कक्षा दसवीं। समय रहेगा आपका तीन घंटे का और पूर्णांक आपके रहेंगे पिछहत्तर, सेवेंटी फाइव नंबर है। समय है आपका तीन घंटा। तो बेटा ये जो निर्देश दिए हैं इनको ध्यानपूर्वक सुन लो, क्योंकि इसी तरह के निर्देश आपकी बोर्ड एग्जाम में भी आने वाले हैं। क्लियर? सबसे पहला है कि सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। ओके। दूसरा हम देखते हैं कि प्रश्न क्रमांक एक से पांच तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। जो प्रश्न क्रमांक रहेगा, जो सीरियल नंबर रहेगा, वहां प्रश्न पहले से पांचवें तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं, जिनके लिए यहां दिया है एक गुणा तीस, तीस अंक निर्धारित हैं। ठीक है, तीस मतलब एक एक अंक के तीस प्रश्न दिए जाएंगे। समझ में आया? अब हम चलते हैं तीसरे पॉइंट की ओर, तीसरे निर्देश की ओर। तो प्रश्न छह से सत्रह तक प्रत्येक प्रश्न दो अंक का है। शब्द सीमा लगभग तीस शब्द की रहेगी। अब हमने एक से पांच प्रश्नों में हमारे तीस प्रश्न होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप, ठीक है, उनमें सब प्रश्न रहेंगे, सब क्वेश्चंस रहेंगे। तो ये आपके हैं तीस नंबर के। तो एक से पांच तक के जो प्रश्न आप करेंगे उसमें आपको तीस अंक मिल जाएंगे। फिर हम चलते हैं छठवें से लेकर सत्रह तक। छठवें से लेकर सत्रह तक प्रत्येक अंक प्रश्न दो अंक का है और दो अंक के जब हम उत्तर लिखते हैं तो उनको लगभग तीस शब्दों में हमें लिखना होगा। तीस शब्द मतलब आप समझ लीजिए जो आपकी प्रश्न जो उत्तर पुस्तिका रहेगी उसके चार पांच पंक्तियां और चार पांच लाइंस आपको लिखनी है। चौथे निर्देश की तरफ हम चलें तो हमने 6 से 18 तक देख लिए, दो दो अंक के प्रश्न है। फिर हम चलते हैं 17 तक, 18 से 20 तक प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का है। शब्द सीमा 75 शब्द है। इसमें आपको लगभग जो आपकी उत्तर पुस्तिका रहेगी उसका एक पेज या एक से थोड़ी सी पेजेस की जो लाइन, क्योंकि हम ये देखकर चलते हैं कि हमारी जो उत्तर पुस्तिका है उसमें एक पेज समझ लो दस पंक्तियां के अंतर्गत आ जाता है, तो आप दस पंक्तियां इस तरह से पिछहत्तर शब्दों में लिख सकते हैं। फिर हम चलते हैं अगले निर्देश पर। प्रश्न क्रमांक 21 से 23 तक प्रत्येक प्रश्न चार अंक का है। देखो पहला है आपके एक एक नंबर के, फिर चले हम दो दो अंकों की तरफ, फिर हमने देखा तीन तीन अंक के, फिर हम चलते हैं चार अंक की तरफ और इनकी शब्द सीमा 120 शब्द रहेगी। फिर हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 6 से 23 तक सभी प्रश्नों के आंतरिक विकल्प भी दिए गए हैं। ठीक है, तो टोटल जो प्रश्नों की संख्या है वो 23 है और 6 से 23 तक हम देखें तो सभी प्रश्नों के आंतरिक विकल्प दिए हैं। जो सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं, जैसे एक से पांच तक तो वस्तुनिष्ठ हैं, ऑब्जेक्टिव हैं, इनमें तो विकल्प रहते ही रहते हैं, लेकिन सब्जेक्टिव जो प्रश्न रहेंगे 6 से लेकर 23 तक सभी प्रश्नों के आंतरिक विकल्प भी दिए गए हैं। मतलब ऐसा दिया जाएगा कि किन्हीं तीन प्रश्नों में से दो के उत्तर लिख लीजिए, किन्हीं चार में से किन्हीं तीन के उत्तर दीजिए। तो वो प्रश्न जो आंतरिक प्रश्न दिए रहेंगे उनको बहुत ध्यानपूर्वक आपको पढ़ना है, जल्दबाजी नहीं करना। अभी हम इसी तरह से अभ्यास करने वाले हैं कि किस तरह के प्रश्न आएंगे। ठीक है, तो बहुत ध्यान से देखो बेटा ताकि आप अच्छे से कर सको। अब हम चलते हैं पहले प्रश्न पर। ठीक है, सही विकल्प का चयन कर कर लिखिए। रीति काल को काव्य की दृष्टि से बांटा गया है। जो रीति काल है उसको काव्य की दृष्टि से कैसे बांटा है? आ है दो भागों में, बा है तीन भागों में, सा है चार भागों में या दा है सात भागों में। तो ये जो ऑप्शंस आएंगे आ, बा, सा, दा, जब भी आपको लगता है, जैसे मान लीजिए तीन भागों में उत्तर हमारा बा आया है तीन भागों में, तो आप कैसे लिखेंगे? बा भी लिखकर आएंगे और उसके आगे जो लिखा है वो भी आप लिखकर आएंगे। यदि सेंटेंस बड़ा है तो आप इस तरह से डैश डैश करके भी आ सकते हैं, लेकिन लिखना आपको अवश्य होगा। उत्तर है तीन भागों में बा। ठीक है, तो आपने लिख दिया उत्तर पहले का बा, ठीक, ये आ गया। फिर आप लिख देंगे तीन भागों में। अकेला बा लिखकर मत आइएगा बेटा, स्पीड अपनी ध्यान से स्टार्टिंग से ही तेज रखना ताकि आपका, क्योंकि भाषा है तो पेपर तो लेंदी होगा ही होगा। इस तरह से आप उत्तर पहले का बा तीन भागों में आप लिखकर आएंगे वो वाक्य या वो शब्द जो कि सही उत्तर में लिखा गया है। सिर्फ आप बा या आ या सा या दा लिखकर नहीं आएंगे और एबीसीडी मत लिखना, जो लिखा है वही लिखना, ठीक। अगला प्रश्न है, सूर के पदों में तेल की गागरी कहा गया है, बताइए। यो जलमाज तेल की गगरी बूंद न ताको लागी, सूरदास अबला हम भोरी गुर चाटी ज्यों पागी। तो सूर के पदों में तेल की गगरी किसको कहा है? आ श्री कृष्ण को, बा उद्धव को, सा गोपियों को या दा सूर को। किसको कहा गया है? उद्धव को। वेरी गुड, चलो आंसर चेक करते हैं। यस, इसका उत्तर भी बा है, तो आप उत्तर बा लिखकर उद्धव को लिखकर आएंगे। अगला चलते हैं हम, चरणों में निहित मात्राओं के आधार पर दोहा है। अब चरण मतलब दोहे में कितने चरण होते हैं? चार चरण, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, सममात्रिक छंद, विषम मात्रिक छंद। तो चरणों में निहित मात्राओं के आधार पर दोहा है, आ है सममात्रिक छंद, बा है विषम मात्रिक छंद, सा है अर्ध मात्रिक छंद या दा है अर्ध सममात्रिक छंद। तो चरणों में निहित मात्राओं के आधार पर दोहा है अर्ध मात्रिक छंद, क्योंकि उसमें जो विषम चरण रहते हैं उनकी मात्राएं ग्यारह और फिर उसकी तेरह रहती है। इस तरह से मात्राओं का विभाजन किया गया है। नेताजी का चश्मा कहानी का मूल भाव क्या है? याद कीजिए, हालदार साहब, कैप्टन चश्मे वाला, एक पान वाला जिसके दुकान में ही नहीं मुंह में भी पान ठुसा रहता था। नेताजी का चश्मा कहानी का मूल भाव है अ शिक्षा का विकास, बा समाज सुधार, सा मूर्ति कला का विकास या फिर दा देशभक्ति की भावना। नेताजी का चश्मा का मूल भाव है देशभक्ति की भावना, तो आप क्या लिखेंगे? उत्तर चार का है दा देशभक्ति की भावना। ये सेंटेंस भी लिखकर आएंगे आप। वह धीरे धीरे रोने लगा, वाक्य में क्रिया विशेषण का भेद है। वह धीरे धीरे, धीरे धीरे, तो कोई भी उत्तर का कैसे रोने लगा, और जहां कैसे होता है वहां कौन सी क्रिया विशेषण होती है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। ठीक है, यदि कालवाचक होती तो ये होता कब, ठीक है, इस तरह का प्रश्न बनता कब। स्थानवाचक होती तो प्रश्न बनता कहां।
रीतिवाचक में होता है कैसे और परिमाण में होता है कितना। इस तरह के प्रश्न जहां बन जाएंगे सेंटेंस में, आप स्वयं देख पाओगे कि वह धीरे धीरे रोने लगा। जब हम इसमें प्रश्न बनाएंगे इसी का तो कैसे बनाएंगे, वह कैसे रोने लगा, तो जहां कैसे होगा वहां रीतिवाचक आएगा, जहां कब आता वह कालवाचक आएगा, जहां कहां आता वहां स्थानवाचक आएगा, जहां कितना आता वहां परिमाणवाचक आएगा। तो सही जवाब है रीतिवाचक विशेषण कैसे। ठीक है, समझ में आया? बहुत अच्छे से ध्यान रखना बेटा, क्रिया विशेषण में अक्सर स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन रहता है, तो मैंने यहाँ पर आपको ये बता दिए हैं, याद रखो। जब भी कोई वाक्य आ जाएगा तो उस वाक्य से प्रश्न करो कि प्रश्न किस तरह से पूछ सकते हैं। ये उत्तर लिखा है वह धीरे धीरे रोने लगा, इसका प्रश्न होता तो कैसा होता, वह कैसे रोने लगा। और जहां कैसे है वहां रीति है, जहां कब है वहां काल है, जहां कहां है वहां स्थान है, और जहां कितना है वहां परिमाण है, जहां कैसे है वहां रीति है। Got it? Very good. चलो आगे चलते हैं। भोलानाथ और उनके हम उम्र चबूतरे के एक कोने में बना देते थे। क्या बना देते थे भोलानाथ? याद आया? माता का अंचल, शिव पूजन सहाय जिसके राइटर हैं। कृतिका बुक का हमारा प्रश्न है। आ है सिनेमा घर, बा है टिकट घर, सा है रसोई घर और दा है नाटक घर। तो चबूतरे पर क्या बनता था उनका? नाटक घर। वहां वो बहुत सारे नाटक खेला करते थे। अब हम चलते हैं दूसरे प्रश्न पर। रिक्त स्थान में सही शब्द का चयन कर लीजिए। परशुराम, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद हमारी ही पाठ्य पुस्तक क्षितिज का पार्ट दो है। परशुराम अपना गुरु भगवान शिव को मानते थे। तो यहां पर आपको ये तो आंसर्स दिए हैं, वहां पर आपको दिए जाएंगे शिव, श्री कृष्ण और विष्णु। तो आपको शिव पर टिक करना है और आंसर पर लिख कर भी आना है। ठीक है। आश्रय ही बाह्य शारीरिक चेष्टाओं को क्या कहते हैं? विभाव, अनुभाव या आलंबन। तो बाहरी जो चेष्टाएं होती हैं, जो फिजिकली दिखाई देती हैं, उनको अनुभाव कहते हैं। रस की अवस्था है, चार अंग होते हैं, स्थायी भाव, अनुभाव, विभाव और संचारी भाव। विस्तृत कलेवर वाले काव्य को कहते हैं महाकाव्य। जहां पर विस्तृत रूप से संपूर्ण जानकारी दी जाती है तो उसको दृश्य काव्य तो कहेंगे नहीं, खंड काव्य भी नहीं कहेंगे, उसको क्या कहेंगे? महाकाव्य। ठीक है। बाल गोविंद भगत की प्रभातियां फागुन मास तक चलती थी। अब ये तो आपने देखा ही है, कार्तिक मास, फागुन मास और चैत्र मास तो हमने पढ़ा है। बाल गोविंद भगत श्री राम वृक्ष बेनीपुरी जी ने लिखा है, जिसमें बाल गोविंद भगत साधुओं की परंपरा पर एकदम खरे उतरते थे और पारंपरिक साधुओं की तरह उनकी दिनचर्या नहीं थी, उनकी दिनचर्या तो लोगों को हैरान कर देती थी। तो फागुन मास तक वाक्य से किसी क्रिया के करने या होने की सामान्य सूचना मिलती है, अर्थात जो यूनिवर्सल ट्रुथ होता है वो विधानवाचक के अंतर्गत आता है। अर्थ के आधार पर वाक्य भेद का पहला भेद। कटाव में बर्फ से ढके पहाड़ किसकी तरह चमक रहे थे? चांदी, सोने या मोती। तो बर्फ से ढके हैं तो सोने की तरह पीले तो हो नहीं सकते, मोती की तरह गोल गोल भी नहीं सकते, अर्थात चांदी की तरह ही चमकेंगे बर्फ से ढके हुए, इसलिए बर्फ से ढका हुआ है। क्लियर।
अब हम चलते हैं स्तंभ आ और स्तंभ बा, सही जोड़े बनाना है हमें। उत्साह कविता, अब हम देखते हैं यहाँ पर तार सप्तक है, नहीं है। वाचाल है, नहीं है। सज्जन व्यक्ति है, नहीं है। उत्साह कविता क्या है? एक आह्वान गीत है। यहाँ पर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने बादलों से आह्वान किया है कि बादल गरजो, घोर घोर घेर गगन, धाराधर ओ, ललित ललित काले घुंघराले, बाल कल्पना के से पाले, विद्युत छवि उर्मे कवि नवजीवन वाले, वज्र छिपा नूतन कविता फिर भर दो बादल गरजो। ये एक आह्वान गीत है। तो ये हो गया आपका पहले का। अब दूसरा दिया है मानवीय क्रियाओं का आरोप जहां किया जाता है तो क्या होता है? मानवीकरण अलंकार। तो यहां ये दूसरा हो गया। फिर रिपोर्ताज की भाषा कैसी होती है? भद्र व्यक्ति, फ्रेंच या मितभाषी। रिपोर्ताज की भाषा मितभाषी होती है। चलिए अपन देखते हैं कि अपन सही है या नहीं। आगे और चलते हैं। सफेद पोश, सफेद पोश का अर्थ होता है सज्जन व्यक्ति, तो ये चौथा हो गया। आगे चलते हैं जो ओके यस वेरी गुड, तो जो कम बोलता हो उसको कहते हैं मितभाषी। और अज्ञेय जी हैं कैसे? सफेद पोश कहाँ गया अपना? एक दो तीन चार पाँच छह, अच्छा और भी आगे हैं। आ, तो यहाँ हम चलते हैं। एक आह्वान गीत है, मानवीय क्रियाओं का रिपोर्ताज की फ्रेंच होती है, मानवीय क्रियाओं का आरोप मानवीकरण अलंकार, रिपोर्ताज की भाषा यहाँ के अपन डिलीट कर देते हैं। रिपोर्ताज की भाषा फ्रेंच, सफेद पोश भद्र व्यक्ति जो कम बोलता है मितभाषी, और अज्ञेय जी का नाम जोड़ा जाता है तार सप्तक के साथ। याद रखिएगा। उत्साह कैसा है? आह्वान गीत। मानवीय क्रियाओं का आरोप जहां किया जाता है वो होता है मानवीकरण अलंकार। अलंकार पता है आपको? अलंकार का अर्थ होता है आभूषण। मुख्य रूप से अलंकार दो प्रकार के होते हैं, शब्द अलंकार, अर्थ अलंकार। शब्द अलंकार के तीन भेद होते हैं, अनुप्रास, यमक और श्लेष। अर्थ अलंकार के पांच भेद होते हैं, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण और अतिशयोक्ति। ठीक है। सफेद पोश, लखनवी अंदाज, भद्र व्यक्ति जो कम बोलता हो, मितभाषी, और अज्ञेय जी का नाम तार सप्तक के साथ रहता है। अब हम चलते हैं चौथे प्रश्न पर। एक वाक्य में उत्तर लिखना है। फसल कविता हमें किसके करीब ले जाती है? यह कविता हमें किसान और कृषि संस्कृति के करीब ले जाती है। हमें एक वाक्य में उत्तर देना है। तो फसल कविता हमें किसके करीब ले जाती है? किसान और कृषि संस्कृति के बारे में। अगला है विभाव के भेदों के नाम लिखिए। तो विभाव के दो भेद होते हैं, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। आलंबन में भी दो होते हैं, एक आश्रय रहता है, एक विषय रहता है। ठीक।
शास्त्रों में काशी किस नाम से प्रतिष्ठित है? काशी याद कीजिए, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, हाँ यस, जिसमें काशी आनंद कानन के नाम से प्रतिष्ठित है। शास्त्रों में काशी आनंद कानन, कानन मतलब क्या होता है? वन, सुंदर। तो काशी आनंद कानन नाम से प्रसिद्ध है। किस समास में प्रथम पद प्रधान एवं अव्यय होता है? तो अव्यय समास में ही प्रथम पद प्रधान भी होता है और अव्यय भी होता है। समास पता है आपको? समास की मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बता दूं। समास के नाम आपको याद करना है तो आ, ब, त, क, the, the, ठीक है। आ से अव्ययी भाव, बा से बहुव्रीहि, ता से तत्पुरुष, का से कर्मधारय, द्विगु और द्वंद्व। अब तक दादा, छह समास के नाम हो गए। तो अव्यय भाव समास में प्रथम पद प्रधान और अव्यय होता है। अगला है अपना हाथ जगन्नाथ, लोकोक्ति का क्या अर्थ है? स्वयं का काम स्वयं करना ही अच्छा लगता है। अगला है भोलानाथ के पिता फूल के कटोरे में उसे क्या सान कर खिलाते थे? भोलानाथ के पिताजी उसे अपने हाथ से फूल, एक धातु है, उसके कटोरे में रस, दूध और भात सान कर खिलाते थे। और जब पिताजी भोजन करा चुके होते थे तो मैया कहती थी, इतने छोटे छोटे कौर खिलाते हो, ऐसे क्या बच्चे की भूख मिटेगी? जब खाएगा बड़े बड़े कौर तभी तो पाएगा दुनिया में ठौर। तो उनकी जो मैया थी वो उनको और अधिक खिलाती थी। अब है सत्य और असत्य कथन हमें लिखना है। मुख्य गायक की आवाज भारी और गंभीर होती है, सत्य है, ठीक है। दोहा और चौपाई वर्णिक छंद हैं, असत्य है। मानव संस्कृति एक अविभाज्य वस्तु है, सत्य है। दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं, सत्य है। रंगीन पताकाएं शांति और अहिंसा का प्रतीक होती हैं, असत्य है, क्योंकि रंगीन पताकाएं तो किसी नव जो किसी कार्य का शुभारंभ किया जाता है उसके लिए लगाई जाती हैं, साना साना हाथ जोड़ी। और जो श्वेत पताकाएं होती हैं वो होती हैं शांति और अहिंसा का। पढ़कर ही लेखक अभ्यंतर व्यवस्था को पहचानता है, असत्य है, ठीक है। अब हम चलते हैं दो नंबर के प्रश्नों की तरफ। इसमें हमें कम से कम तीस शब्दों में उत्तर लिखना है। तीस मतलब तीन चार पंक्तियां तो हो ही जाती हैं। रीतिकाल को श्रृंगार काल क्यों कहा जाता है? रीतिकालीन किसी एक कवि का नाम लिखिए। रीतिकाल जहां पर श्रृंगार, श्रृंगार जहां पर प्रेम। और चलते हैं हम यहाँ पर। तो नायक और नायिका के सौंदर्य एवं प्रेम पर आधारित श्रृंगार परक रचनाएं रीतिकाल के कवियों की प्रमुख विशेषता रही हैं, क्योंकि रीतिकाल में नायक नायिका अर्थात श्रृंगार और श्रृंगार अर्थात प्रेम।
ठीक है, प्रेम की बात रीति काल में ही उजागर हुई है, तो इनकी विशेषता रही। इसी कारण रीति काल को श्रृंगार काल कहा जाता है। रीति काल के प्रमुख कवियों में नाम कई कवियों के आते हैं, यहाँ पर कुछ कवियों के नाम दिए गए हैं, जैसे केशवदास, कवि बिहारी, मतीराम, भिखारी दास, चिंतामणि, घनानंद आदि के नाम रीति काल अर्थात प्रेम की जिन्होंने कविताएं लिखी हैं उनके नाम यहाँ पर दिए हैं। केशवदास जी हों, बिहारी हों, मतीराम हों, भिखारी दास हों, चिंतामणि हों या घनानंद, इनकी जो भी रचना है उसमें प्रेम तो सर्वोपरि आया है। आगे चलते हैं, नई कविता की कोई दो विशेषताएं लिखिए। तो नई कविता की विशेषताएं क्या होती हैं? सबसे पहला बताया इन्होंने लघु मानववाद की प्रधानता। नई कविता में मानव जीवन को विशेष महत्व दिया है। दूसरा है क्षणवाद की प्रधानता। नई कविता में मनुष्य के जीवन के प्रत्येक क्षण को महत्व दिया गया है। अगला है तुलसीदास जी की काव्यगत विशेषताएं निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखिए। उनकी दो रचनाएं लिखना है और दूसरा उनका कला पक्ष लिखना है। तो दो रचनाएं क्या है उनकी? रामचरितमानस और कवितावली। रामचरितमानस से तो हम सब भली भांति परिचित हैं, महाग्रंथ है, महाकाव्य है रामचरितमानस तुलसीदास जी द्वारा रच, रचित है और कवितावली भी तुलसीदास जी द्वारा रचित है। अब कला पक्ष की बात करें हम तो कला पक्ष में भाषा है, छंद एवं अलंकार है। जो भी उनकी रचनाएं हैं उसमें उन्होंने बहुत ही सुंदर तरीके से, कलात्मक तरीके से रचनाएं की हैं जो ना केवल भारत में बल्कि संपूर्ण विश्व में प्रसिद्ध हैं। भाषा, आप संस्कृत के महापंडित विद्वान थे। आपने अपनी रचनाओं में मुख्यतः अवधी और ब्रज भाषा का प्रयोग किया है, क्योंकि तुलसीदास जी ने जहां रामचरितमानस की रचना अवधी भाषा में की, वहीं पर श्री कृष्ण गीतावली, कवितावली इनकी रचनाएं उन्होंने ब्रज भाषा में की है। रामचरितमानस अवधी में तथा कवितावली, गीतावली, विनय पत्रिका आदि की रचना ब्रज भाषा में की है। आपकी भाषा सरल, सरस एवं रोचक है। कहीं कहीं आपकी रचनाओं में भोजपुरी, बुंदेलखंडी तथा अरबी और फारसी के शब्द भी मिलते हैं। छंद एवं अलंकार, आपने मुख्यतः दोहा, चौपाई, सवैये और छंदों का प्रयोग किया है। और जहां दोहा, चौपाई है वहां पर अलंकार तो होंगे ही होंगे। दोहा, चौपाई, कवित छंद में रामचरितमानस की रचना की। गीतावली, विनय पत्रिका पदशैली में कवितावली की रचना सवैये में की। दोहावली की रचना दोहा छंद में की। तुलसीदास जी की रचनाओं में अनुप्रास, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा आदि अलंकारों की छटा देखते ही बनती है। तो बेटा मैं यहाँ आपसे एक और बात कहूंगी कि अलंकार क्या वीडियोस है आपके लिए मैग्नेट ब्रेन्स पर, तो उस वीडियो को देखिएगा, उसमें संपूर्ण अलंकारों को बहुत ही सटीक तरीके से बताया गया है, आपको समझ में अवश्य आ जाएगा और याद भी रहेगा, तो वीडियो जरूर देखिएगा।
कला पक्ष, रस सिद्धता, आपकी रस सिद्ध कवि हैं। आपके काव्य में श्रृंगार, शांत और वीर रस की त्रिवेणी का अद्भुत संगम है। इसके अतिरिक्त आपकी रचनाओं में करुण, रौद्र, अद्भुत आदि रसों का भी रसास्वादन किया जा सकता है। अब है नागार्जुन की काव्यगत विशेषताएं बताइए। तो और दो रचनाएं और कविताएं। तो नागार्जुन की एक रचना है युगधारा और दूसरी है प्यासी पथराई आंखें। याद रखिएगा, नागार्जुन की युगधारा और प्यासी पथराई आंखें। कला पक्ष है, आप अपनी सहज, सरल और बोलचाल की स्वाभाविक भाषा में जटिल भावों को बड़ी सादगी से व्यक्त करते हैं। इन कविताओं में वीर एवं वात्सल्य रस प्रधान है। गीत और लोकगीतों की गायन शैली में अपने भावों को स्वर देने में आप सिद्ध हैं। अलंकार और प्रतीकों के मोह से मुक्त अनुभूतियों का सहज प्रकाश ही आर्ट एक डाकी काव्यगत विशेषता है। गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात कही है? तो जाओ योग की शिक्षा उन्हें दो जिनका मन स्थिर नहीं होता या जिनका मन चक्री के समान घूमता रहता है। जिनका मन स्थिर रहता है उनको योग की आवश्यकता नहीं है। आप इतने बड़े ज्ञानी हैं फिर भी आपको ये नहीं पता कि योग की शिक्षा किसे देनी चाहिए। गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा ऐसे लोगों से देने की बात कही जिनके मन चक्री के समान हो या अस्थिर हो, जिनका मन चंचल हो। योग की शिक्षा तो उन्हीं को दी जानी चाहिए जिनके मन में प्रेम भाव के कारण स्थिरता पा चुके हैं। ठीक है, जिनके मन प्रेम भाव के कारण स्थिरता पा चुके हैं उनके लिए योग की शिक्षा की कोई आवश्यकता नहीं है। जाइए महाज्ञानी उद्धव, उन्हें शिक्षा दीजिए जिनके मन घूमते रहते हैं, अस्थिर हैं। राम लक्ष्मण परशुराम संवाद पाठ के आधार पर राम के स्वभाव की कोई दो विशेषताएं लिखिए। तो राम स्वभाव से कोमल थे, शांत थे, सरल थे। श्री राम जी का स्वभाव कोमल और विनयी है। विनय मतलब विनम्रता पूर्वक जो वार्तालाप करते हैं, बहुत शांत और धैर्यवान है। परशुराम के क्रोध करने पर श्री राम ने धीरज से काम लिया और बड़ी विनम्रता के साथ कहा कि धनुष तोड़ने वाला आपका कोई दासी होगा। नाथ शंभु धनु भंज निहारा, हो हई केहू एक दास तुम्हारा, आय काय कहे के न मोही सुनि रिसाए कहे भृगुकुल गई। फिर भी मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम क्रोधित नहीं हुए और बड़ी विनम्रता से उन्होंने कहा कि जिसने भी ये शिव धनुष भंग किया है वो आपका ही सेवक है, तोड़ने वाला कोई आपका ही दास होगा। उन्होंने अपनी मधुर वाणी से परशुराम के क्रोध को शांत करने का प्रयास किया और आंखों से संकेत करके लक्ष्मण को भी शांत करने को कहा। फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं से भिन्न होता है? अट नहीं रही है आभा फागुन की तनसट नहीं रही है, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, आंख हटाता हूं तो हट नहीं रही है, आभा फागुन की तन सट नहीं रही है, पत्तों से लड़ी लदी डाल कहीं हरी कहीं लाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है, आभा फागुन की तन सट नहीं रही है। आभा फागुन की मतलब फागुन की सुंदरता देखते ही बनती है, वसंत ऋतु का सौंदर्य देखते ही बनता है।
फागुन में वर्षा होती है, छोटी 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 बूंदें आती हैं, स्वच्छ हो जाता है वातावरण, पूरा वातावरण सुंदर प्रतीत होता है, अत्यंत साफ सुथरा लगता है, प्रकृति में चारों तरफ हरियाली छा जाती है, वातावरण शीतल हो जाता है। इन्हीं विशेषताओं के कारण फागुन का मौसम अन्य ऋतुओं से भिन्न होता है, रंग बिरंगे फूल खिल जाते हैं। या फिर कवि नागार्जुन के अनुसार फसल क्या है? फसल क्या है? लाख लाख कोटि कोटि किसानों के हाथों का जादू है फसल। कोटि कोटि नदियों के गुणधर्म या सिमटा हुआ संकोच, हवा की थिरकन है फसल। कवि के अनुसार फसल पानी, मिट्टी, धूप, हवा एवं मानव श्रम का मिला जुला रूप है। इसमें सभी नदियों के पानी का जादू समाया है। कवि के अनुसार फसल नदियां के पानी का जादू, मनुष्य के हाथों के स्पर्श की महिमा, भूरी काली मिट्टी का गुण, सूरज के किरणों का रूपांतरण तथा हवा की थिरकन है। ठीक है, सूरज की किरणों का रूपांतरण तथा हवा की थिरकन का सिमटा हुआ संकोच है। इस प्रकार फसल प्रकृति और मनुष्य के परस्पर सहयोग की सृजनात्मक परिणति है। फसल और कुछ नहीं, सबसे मिलकर बनता है। आपको बताया ना बेटा, plants make their food in the presence of sunlight. तो सनलाइट के साथ साथ हवा भी चाहिए, मिट्टी भी चाहिए, हाथों की गरिमा भी चाहिए, सब कुछ चाहिए, तभी फसल लहलहाती है। खंड काव्य की कोई दो विशेषताएं लिखिए। तो खंड काव्य की विशेषताएं हैं, खंड काव्य में केवल एक ही छंद का प्रयोग होता है। इसकी भाषा शैली सरल एवं प्रवाहपूर्ण होती है। खंड काव्य में जीवन के किसी एक भाग या एक घटना या एक चरित्र का चित्रण किया जाता है। अब चलते हैं स्थायी भाव और संचारी भाव में दो अंतर बताइए। तो स्थायी भाव इनकी संख्या नौ है और संचारी भाव की संख्या तैंतीस है। ये संचारी भाव के अंग नहीं होते और ये स्थायी भाव के अंग होते हैं। ठीक है, स्थायी भाव होते हैं वो संचारी भाव के अंग नहीं होते हैं, लेकिन संचारी भाव स्थायी अंग के भाव होते हैं। अगला है चौपाई छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। यह एक मात्रिक समछंद है। समछंद मतलब मात्रिक समछंद मतलब सममात्रिक छंद भी कह सकते हैं, क्योंकि चौपाई में चारों चरणों में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, अर्थात समान मात्राएं होती हैं। इसमें चार चरण होते हैं, इसके हर चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। चरण के आखिर में जगण और तगण का आना वर्जित होता है। तुक पहले चरण की दूसरे और तीसरे चरण के चौथे से मिलती, यति हर एक चरण के अंत में होती है। चरण के आखिर में गुरु स्वर या लघु स्वर नहीं होते हैं, लेकिन दो गुरु स्वर और दो लघु स्वर हो सकते हैं। जैसे यही विधि राम सबहि समुझावा, गुरु पद पदम हर्ष सिर नावा। ये क्या है? ये चौपाई है।
अब हम चलते हैं दूसरे पर। अतिशयोक्ति अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। तो अतिशयोक्ति का क्या होता है अर्थ? अति हो गई भैया, हद हो गई। ऐसा अतिशयोक्ति का मतलब होता है उक्ति में अतिशयता का समावेश, अर्थात यहाँ उपमेय में उपमान का समान कथन ना होकर सिर्फ उपमान का वर्णन होता है। ठीक है, हनुमान की पूंछ में लगन ना पाई आग और लंका सिगरी जर गई गए निशाचर भाग। हनुमान जी की पूंछ में आग लग ही नहीं पाई है, लंका सारी जल गई और निशाचर अर्थात राक्षस भाग भी गए। ऐसा कैसे होगा? लेकिन अतिशयोक्ति में होता है। और भी उदाहरण दूं, जैसे पानी परात को, पानी परात को हाथ छुओ नहीं, नैनन के जल से पग धोए, देख सुदामा की दीन दशा करुणा करके करुणा निधि रोए। तो यहाँ पर जहां अति होती है, एक और एग्जाम्पल है कि आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार जब तक चेतक था उस पार भैया नदियां है, बाढ़ आई है। महाराणा जी इस पार सोच रहे हैं कि कैसे उस तरफ जाए, और राणा ने सोचा इस पार जब तक चेतक था उस पार, यह भी अतिशयोक्ति है। अब चलते हैं दूसरे प्रश्न पर। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार निबंध की परिभाषा लिखते हुए आपके पाठ्यक्रम में सम्मिलित किसी एक निबंध रचना का नाम लिखिए। प्रस्तुत जो मित्रता निबंध शुक्ल जी के प्रसिद्ध निबंध संग्रह चिंतामणि से संकलित है। इस निबंध में अच्छे मित्र के गुण की पहचान तथा मित्रता करने की इच्छा और आवश्यकता आदि का सुंदर विश्लेषणात्मक वर्णन किया है। इसके साथ ही कुसंग के दुष्परिणामों का भी विशेष विश्लेषण किया गया है। रचनाएं हैं शुक्ल जी एक उच्च कोटि के निबंधकार ही नहीं अपितु युग प्रवर्तक आलोचक भी रहे हैं। इनकी कृतियां हैं चिंतामणि भाग एक और दो, विचार वीथी, इतिहास, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। आलोचना सूरदास, रसमीमांसा, त्रिवेणी, जायसी ग्रंथावली, तुलसी ग्रंथावली, भ्रमर गीतसार, हिंदी शब्द सागर, काशी नागरी प्रचारणी पत्रिका, आनंद कादम्बनी, ये शुक्ल जी की रचनाएं हैं। अब हम चलते हैं कहानी एवं उपन्यास में कोई दो अंतर लिखिए। तो कहानी हमने सुनी थी दादी से, उपन्यास क्या आपने पढ़े हैं? तो देखो अंतर क्या होता है। कहानी को पढ़ने में कम समय लगता है। कैसे? एक था राजा एक थी रानी, दोनों मर गए, खत्म कहानी। <laughs> इतना कम समय तो नहीं लगता, लेकिन फिर भी कहानी पढ़ने में कम समय लगता है, लेकिन उपन्यास बहुत बड़ा होता है। कहानी का क्षेत्र सीमित रहता है, उपन्यास को पढ़ने में ज्यादा समय रहता है और उपन्यास का क्षेत्र व्यापक रहता है, बहुत बड़ा रहता है। स्वयं प्रकाश की साहित्यिक विशेषताएं निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखिए। स्वयं प्रकाश जी, नेताजी का चश्मा जिन्होंने आपकी कक्षा में लिखा है, दो रचनाएं हैं, आएंगे अच्छे दिन भी और आदमी जात का आदमी। भाषा शैली है स्वयं प्रकाश जी की भाषा शैली सुमधुर है। उनकी भाषा में हिंदी, उर्दू, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी शब्दों का मिला जुला रूप देखने को मिलता है। मुहावरों और लोकोक्तियों का मंजुल प्रयोग भी उनकी रचनाओं में दृष्टिगत होता है। साथ ही साथ अनेक स्थानों पर उन्होंने अपनी कहानियों में व्यंग शैली का प्रयोग करके व्यवस्था पर चोट की है करारी। वे सीधी सरल शब्दावली में गूढ़ बात कह देने में बड़े निपुण थे। कहते हैं ना, गागर में सागर भर देना। उनकी शैली की सहजता और नवीनता पाठक को सहज ही आकर्षित करती है। उनकी शैली की चित्रात्मकता पाठक को बांधे रखती है। जैसे हमने पढ़ा था नेताजी का चश्मा, ऐसा लगता है ना कि वो सभी चित्र हमारी आंखों के समक्ष हों। पाठक उनके साथ जुड़ाव का अनुभव करता है। उनकी भाषा शैली की सशक्तता को प्रकट करता है कि वे कितने अच्छे लेखक हैं। अब हम चलते हैं मन्नू भंडारी जी। मन्नू भंडारी जी आपके चैप्टर, आपके कोर्स में कौन सी है रचना? एक कहानी यह भी, जिन्होंने आ, जिसमें उन्होंने अपने पारिवारिक जो रीति रिवाज थे या माहौल था उसका वर्णन किया है। मन्नू भंडारी जी की साहित्यिक विशेषता निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखना है। दो रचना और भाषा शैली। तो उनका, उनकी जो रचना है वो एक प्लेट सैलाब और मैं हार गई आपका बंटी भी मन्नू जी की रचना है। भाषा शैली देखते हैं। मन्नू भंडारी की भाषा शैली, बेटा एक और मैं आपको सीक्रेट बता दूं, किसी भी लेखक या कवि की भाषा शैली के बारे में बात की जाए तो ये जो है ना, ये जो पॉइंट है वो आप लिख सकते हो सभी के लिए कि किसी भी कवि की भाषा शैली सरल है, सहज है, स्वाभाविक और भावाभिव्यक्ति में सक्षम है। ये वाला जो सेंटेंस है वो आप सभी के लिए प्रयोग में ला सकते हैं। उनकी रचनाओं में बोलचाल की हिंदी भाषा के साथ साथ लोक प्रचलित उर्दू, अंग्रेजी, देशज शब्दों की बहुलता देखी जा सकती है। उन्होंने वर्णात्मक शैली के अतिरिक्त समास और संवाद शैली का भी प्रयोग किया है, अर्थात उनकी जो भाषा शैली है अत्यंत सरल है। अगला प्रश्न है, सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे? सेनानी नहीं था फिर भी लोग कैप्टन कहते थे, क्यों? क्या वो आजाद हिंद फौज का सिपाही था या फिर नेताजी का साथी, हम्म, या कोई देशभक्त? वह सुभाष चंद्र बोस जी का सम्मान करता था। सुभाष जी की बिना चश्मे वाली मूर्ति को देखकर दुखी था। आहत मतलब होता है दुखी, इसलिए अपनी ओर से एक चश्मा नेताजी की मूर्ति पर अवश्य लगाता था। उसकी इसी भावना को देखकर ही लोगों ने सुभाष चंद्र बोस जी का साथी या सेना का कैप्टन समझकर उसका सम्मान किया और सब उसको कैप्टन कहने लगे। अगला प्रश्न है, बाल गोविंद भगत ने अपने बेटे की मृत्यु पर अपनी भावनाएं किस तरह व्यक्त की, लिखिए। बाल गोविंद भगत राम वृक्ष बेनीपुरी जिसके रचनाकार हैं, पाठ ग्यारह आपकी क्षितिज पाठ्य पुस्तक का है। तो जब उनके बेटे की मृत्यु हुई तो वो हर जैसे सामान्य व्यक्ति रोता है, विलाप करता है, ऐसा उन्होंने बिल्कुल नहीं किया। उन्होंने अपने बेटे के मृत शरीर को चटाई पर लिटाया, सफेद वस्त्र से ढक दिया, कुछ फूल उसके आसपास बिखेर दिए, सिरहाने की तरफ दीपक जलाकर रख दिया और भक्ति गीत गाने में अपनी खंजड़ी बजाकर भक्ति गीत गाने में लीन हो गए। साथ ही साथ उनकी पुत्र वधू जो पतोहू थी वो रोने लगी, तो उसको समझाया और कहा कि ये रोने का समय नहीं है, ये तो उत्सव मनाने का समय है, क्योंकि अब आत्मा परमात्मा से मिल गई है। अपने बेटे की मृत्यु पर भगत ने गाना गाकर अपनी भावनाएं व्यक्त की। अपनी पतोहू से भी बेटे की मौत का उत्सव मनाने को कहा। उनका मानना था कि मृत्यु से तो आत्मा का परमात्मा में मिलन हो जाता है, इसलिए इस अवसर पर खुशी मनानी चाहिए। बिस्मिल्लाह खां को शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक क्यों कहा जाता है? बिस्मिल्लाह खां जो लगभग 90 वर्ष तक जीवित रहे और 90 में से 80 वर्षों तक उन्होंने शहनाई को समर्पित किया। हरदम हर समय वे रियाज किया करते थे और पांचों वक्त की नमाज में खुदा से यही प्रार्थना किया करते थे कि हे खुदा, मेरे सुर में तासीर दे, ऐसी तासीर कि सुनने वालों की आंखों से अनगढ़ आश्रु धारा बहे। कहा जाता है कि यह मंगल ध्वनि पैदा करने वाला वाद्य यंत्र है। कौन? शहनाई। खां साहब इसी के द्वारा मंगल ध्वनि बजाते थे। शहनाई वादक के रूप में उनका स्थान सर्वश्रेष्ठ है। उन्हें भारत रत्न भी प्राप्त हो चुका है। यही कारण है कि उन्हें शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक या हीरो कहा गया है। वास्तविक अर्थों में संस्कृत व्यक्ति किसे कहा जा सकता है? तो संस्कृति पाठ पढ़ा है हमने, सच्चिदानंद जी का है क्या? हाँ बताइएगा मुझे। तो यहां पर हमने संस्कृति जो चैप्टर पढ़ा है उसमें हमने जाना कि संस्कृत किसे कहते हैं, संस्कृति किसे कहते हैं। तो संस्कृत व्यक्ति उसे कहते हैं जिसने किसी आविष्कार, कोई आविष्कार किया हो जो पहले से एग्जिस्ट नहीं करती थी, उस वस्तु के बारे में जानकारी प्रदान करना और उसका आविष्कार करना ही संस्कृत है, और उस आविष्कार को आगे बढ़ाना सभ्यता के अंतर्गत है। तो वास्तविक अर्थों में संस्कृत व्यक्ति उसे कहा जा सकता है जिसमें अपनी बुद्धि तथा योग्यता के बल पर कुछ नया करने की क्षमता हो। जिस व्यक्ति में ऐसी बुद्धि तथा योग्यता जितनी अधिक मात्रा में होगी वह व्यक्ति उतना ही अधिक संस्कृत होगा। जैसे न्यूटन, न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का आविष्कार किया तो वह संस्कृत मानव था। यदि सभ्य मानव की बात की जाए तो जो संस्कृति को और आगे बढ़ाने का काम करते हैं, हो सकता है न्यूटन ने जो गुरुत्वाकर्षण का आविष्कार किया था उसके बाद और भी कई सारे उसमें चेंजेस हुए हैं और भी बहुत सारे सुधार किए गए हैं, लेकिन उसको हम संस्कृत व्यक्ति नहीं कहेंगे, उसको हम सभ्य व्यक्ति कहेंगे। ठीक, अगला है निम्नलिखित वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। दो भाषाएं बोलने वाला, तो दो भाषाएं द्विभाषी, जिसका वर्णन ना किया जा सके, अवर्णनीय। ठीक है, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखते हुए वाक्य में प्रयोग कीजिए। बेटा मुहावरे वाला भी वीडियो है, देखना जरूर, बहुत सारे मुहावरों का अभ्यास करवाया गया है। जैसे ही आप डालेंगे ना magnet brains hindi में मुहावरे वीडियो व्याकरण का है तो आप जरूर उसको प्राप्त कर लेंगे और बहुत ध्यान से उन मुहावरों को पढ़ना। खून पसीना एक कर देना, खून पसीने से कमाई हुई रोटी का मजा ही कुछ और है, अर्थात खून पसीना एक कर देना मतलब अत्यधिक मेहनत करना। गागर में सागर भरना, कबीर के दोहों की क्या बात है, बस दो ही पंक्तियों में गागर में सागर भर देते हैं, मतलब बहुत कम में बहुत कुछ कह जाना, बहुत ज्यादा कह जाना। बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं लिखिए। तो यहाँ पर बात की जा रही है हमारी कृतिका पाठ्य पुस्तक के पाठ एक माता के अंचल की। तो बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को उनके साथ रहकर, उनकी बातें मानकर, सिखाई गई बातों में रुचि लेकर, उनके लिए खेल करके, उन्हें चूमकर, उनकी गोद में बैठकर, कंधे पर चढ़कर, इस तरह से अपने प्रेम को प्रकट करते हैं। गंतोक को मेहनत कश बादशाहों का शहर क्यों कहा जाता है? लेखिका मधु कंकरिया जी। आया कहां से? साना साना हाथ जोड़ी, नन्हे नन्हे हाथों को जोड़कर प्रार्थना की गई है, वही है। गंतोक के लोगों की मेहनत ही थी कि गंतोक आज भी अपने पुराने स्वरूप को कायम रखे हुए है। वहां के ना केवल पुरुष बल्कि महिलाएं भी अत्यंत मेहनती होती हैं, और ना केवल महिलाएं बल्कि छोटे छोटे बच्चे भी बहुत मेहनती होते हैं। पहाड़ों को चढ़कर विद्यालय जाते हैं, फिर लौट कर आते हैं, फिर अपनी माँ के रसोई के कामों में भी हेल्प कराते हैं, जंगल से लकड़ी चुनकर लाते हैं, फिर पालतू पशुओं को चराने जाते हैं। इतने होते हैं, इसलिए मेहनत कश बादशाहों का शहर है। उनका अथक प्रयास ही उनकी प्रकृति की धरोहर को संजय हुए है। आज भी वो इतना सुंदर है कि देखते ही बनती है। यहाँ जीवन बेहद कठिन है, पर यहाँ के लोगों ने इन कठिनाइयों के बावजूद भी शहर के हर पल को खूबसूरत बना दिया है। इसलिए लेखिका ने इसे मेहनत कश बादशाहों का शहर कहा है। निम्नलिखित काव्यांश का संदर्भ प्रसंग सहित भावार्थ लिखिए। तो उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, अपरस रहित स्नेह तगाते नाहिन मन अनुरागी। पूरिन पात रहित जल भीतर तारस देह न दागी, ज्यो जल माह तेल की गागरी बूंद न ताको लागी। तो प्रस्तुत पद कृष्ण भक्ति के प्रमुख कवि सूरदास द्वारा रचित सूर सागर में संकलित भ्रमर गीत के प्रसंग से लिया गया है। इसे हमारी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो में संकलित किया गया है। इस पद में गोपियां सगुण प्रेम पथ के प्रति अपनी निष्ठा प्रकट करती हुई कहती हैं और मानती हैं कि वे किसी भी प्रकार स्वयं को श्री कृष्ण के प्रेम से दूर नहीं कर सकती। और उद्धव जी जो प्रेम के संदेश के स्थान पर योग का संदेश लेकर आते हैं और उन्हें सुनाती हैं कि सूरदास क्या कहते हैं सूरदास जी इन पंक्तियों में कि उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, अपरस रहित स्नेह तगाते नाहिन मन अनुरागी। प्रेम के सागर अर्थात श्री कृष्ण के निकट रहते हुए भी तुम्हारे मन में अब तक अनुराग या प्रेम उत्पन्न नहीं हुआ। गोपियां उद्धव को उद्धव की प्रेमहीनता पर व्यंग करती हैं, उन पर टोंट कसती हैं कि हे उद्धव तुम सचमुच बड़े भाग्यशाली हो, अर्थात अभाग्य हो। कहते ना हाँ भैया तुम तो महान हो, मतलब ऐसा ही हो। तो यहाँ पर भाग्यशाली कहने के पीछे अभागा कह रही हैं वो कि तुम सचमुच बड़े भाग्यशाली हो, क्योंकि तुम प्रेम के बंधन से पूरी तरह मुक्त हो, अनासक्त हो और तुम्हारा मन किसी के प्रेम में डूबता नहीं। तुम श्री कृष्ण के निकट रहकर भी उनके प्रेम बंधन में नहीं बंधे, तो उनके प्रेम से मुक्त हो।
जैसे कमल का पत्ता सदा पानी में रहता है, उसके बाद भी उस पर पानी का प्रभाव नहीं पड़ता, फिर भी वह भीगता नहीं है। जिस प्रकार जल की एक बूंद भी नहीं ठहरती, तुम तो उस जल की गगरी के समान हो, या तेल की मटकी के जल में डुबोने उस पर जल की एक बूंद नहीं ठहरती, इसी प्रकार तुम भी श्री कृष्ण के निकट रहती उनसे प्रेम नहीं करते और उनके प्रभाव से सदा मुक्त बने रहते हो। उद्धव तुम हो अति बड़भागी, व्यंग कसती हैं, उल्हाने देती हैं, ताना कसती हैं। अगला प्रश्न है, मधुप गुनगुना कर कह जाता कौन कहानी यह अपनी, मुरझा कर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी। इस गंभीर अनंत नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास यह लो करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास। प्रस्तुत अवतरण पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग दो में संकलित कविता आत्मकथ्य से ली गई है और इसके कवि छायावाद के प्रवर्तक जयशंकर प्रसाद जी हैं। कवि ने मुंशी प्रेमचंद के आग्रह पर उनकी पत्रिका हंस के आत्मकथा अंक के लिए अपनी आत्मकथा नहीं लिखी थी। उन्होंने माना था कि उनके जीवन में ऐसा कुछ भी विशेष नहीं हुआ कि औरों को कुछ दे सके, इसलिए उन्होंने कहा कि भाई क्यों मुझसे आत्मकथा लिखने के लिए कह रहे हो, यदि मैं आत्मकथा लिखने बैठा तो मुझे सब कुछ लिखना पड़ेगा, अच्छा बुरा सुख दुख सब कुछ शामिल करना पड़ेगा और सबकी सच्चाई भी सामने आ, सामने आ जाएगी, जिससे जो भूल चुका हूँ वो भी फिर से मेरे जख्म हरे हो जाएंगे। तो मैं नहीं चाहता कि मैं आत्मकथा लिखूं। इसी ना ना करते में उन्होंने आत्मकथा के स्थान पर आत्मकथ्य की रचना कर दी। किसने? जयशंकर प्रसाद जी ने। कवि कहते हैं कि जीवन रूपी उपवन में उनका मन रूपी भंवरा गुंजार करता हुआ पता नहीं अपनी कौन कौन सी कहानी कह जाता है। उस कहानी से किसी को सुख मिलता है या दुख, वह कह नहीं जानते, पर इतना अवश्य है कि आज उपवन में कितनी अधिक पत्तियां मुरझाकर झड़ रही हैं। कवि का स्वर निराशा के भाव से भरा हुआ है। उसे केवल दुख और पीड़ा रूपी मुरझाई पत्तियां ही दिखाई देती हैं। उसकी ना जाने कितनी इच्छाएं बिना पूरी हुए मन में घुट कर रह गईं। उचित परिस्थितियों और वातावरण को ना पाकर समय से पहले ही पीले सूखे पत्तों की तरह मुरझाकर मिट गईं। जीवन के अंतहीन गंभीर विस्तार में जीवन के असंख्य इतिहास रचे जाते हैं। वे बीती हुई निराशा भरी बातें कवि की स्थिति को पीड़ा और व्यंग करती हैं। उन्होंने ये भी कहा था ना कि अरे मुस्कुरा कर वो ऐसे जैसे मुस्का कर वो भाग गई, उसका उपहास उड़ाती और कवि चाह कर भी कुछ नहीं कर पाता। इसलिए वो अपनी बीती हुई बातों को याद नहीं करना चाहते, अपनी आत्मकथा नहीं लिखना चाहते। अगला है निम्नलिखित गद्यांश की संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या कीजिए। बाल गोविंद भगत, राम वृक्ष बेनीपुरी। बेटा एक बात जरूर कहूंगी कि आप सभी पाठों के नाम, उनके कवियों के नाम, उनकी रचना और उनकी उपलब्धियां जरूर याद रखना, ठीक है, क्योंकि इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। संदर्भ में पूछा है तो संदर्भ हमें लिखना होता है कि किसने लिखा। बाल गोविंद भगत की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष उस दिन देखा गया जिस दिन उनके बेटे की मृत्यु हुई। इकलौता बेटा था, वह कुछ सुस्त और बोदासा था। बोदासा मतलब मंद बुद्धि था, किंतु इसी कारण बाल गोविंद भगत उसे और भी मानते थे। उनकी समझ से ऐसे आदमियों पर ही ज्यादा नजर रखनी चाहिए या प्यार करना चाहिए, क्योंकि ये निगरानी और मोहब्बत के ज्यादा हकदार होते हैं। प्रस्तुत गद्यांश पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो के पाठ ग्यारह बाल गोविंद भगत से लिया गया। इसके रचयिता राम वृक्ष बेनीपुरी जी हैं। लेखक ने बाल गोविंद भगत के गृहस्थ साधु होने की परिभाषा को उजागर किया है। भगत जी अपने इकलौते बेटे जो कि मंद बुद्धि था का बहुत अच्छे से ख्याल रखते थे। उनकी पतोह भी उसका अपने पति के खाने पीने के ख्याल के साथ घर को अच्छे से संभालती थी। भगत जी का मानना है कि जो सक्षम होते हैं वे अपना ध्यान स्वयं रख सकते हैं, परंतु जो अक्षम होते हैं, बेचारे से होते हैं, जो अपना ख्याल खुद नहीं रख सकते, उनका ख्याल हमें ज्यादा अच्छे से रखना चाहिए। जब उनके बेटे की मृत्यु हुई तब उन्होंने पारंपरिक रीति रिवाजों की अपेक्षा अपने बेटे के मृत शरीर को चटाई पर लिटाकर कुछ फूल बिखेर दिए और सिरहाने दीपक जलाकर भक्ति गीत गाने में लीन हो गए। अतः स्पष्ट रूप से कहा जाता है कि वे सामाजिक रीति रिवाजों को नहीं मानते थे। कबीरदास जी को अपना साहब या ईश्वर मानते थे। काशी में संगीत आयोजन की एक परंपरा है, बिस्मिल्लाह, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, ठीक है। यह आयोजन पिछले कई वर्षों से संकट मोचन मंदिर में होता आया है। यह मंदिर शहर के दक्षिण में लंका पर स्थित है। हनुमान जयंती के अवसर पर यहाँ पांचों दिनों तक शास्त्रीय एवं उपशास्त्रीय गायन वादन की उत्कृष्ट सभा होती है। इसमें बिस्मिल्लाह खां अवश्य रहते हैं। अपने मजहब के प्रति अत्यधिक समर्पित उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की श्रद्धा काशी विश्वनाथ जी के प्रति भी अपार है। अर्थात वे मिली जुली संस्कृति के पहचान माने जाते हैं। मिली जुली संस्कृति को मतलब एक उदाहरण के रूप में जाने जाते हैं कि जितनी श्रद्धा उनके अपने धर्म के प्रति थी उतनी ही काशी विश्वनाथ के प्रति थी। प्रस्तुत गद्यांश कक्षा दसवीं की पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो के पाठ सोलह नौबत खाने में इबादत से लिया गया। इसके रचयिता यतीन्द्र मिश्र जी हैं। शहनाई, प्रसिद्ध शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के सर्व धर्मों के प्रति आस्था को व्यक्त किया गया है। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां मिली जुली संस्कृति के थे। आपका जन्म बिहार में डुमराव नामक गांव में एक संगीत प्रेमी मुस्लिम परिवार में हुआ था। उनके लिए सभी धर्म सम्मानीय थे और समान थे। उनके नाना साहब भी मशहूर शहनाई वादक थे। वे काशी विश्वनाथ जी के मंदिर में शहनाई बजाया करते थे। लगभग अस्सी बरस की सुर साधना के बाद भी वे खुदा से सजदे में यही मांगते थे और मुहर्रम हो या हनुमान जयंती, पूरी तल्लीनता से शहनाई वादन में खो जाते थे। सादा जीवन में उच्च विचारों के कायल थे। एक बार उनकी शिष्या ने कहा कि आप फटी तहमद, जिसको लुंगी कहते हैं, पहनकर पहनकर किसी से भी मिलने चले जाते हैं। अच्छी तहमत पहना कीजिए। तब उन्होंने क्या कहा, अब तो आपको भारत रत्न मिल चुका है। तब उन्होंने हंसते हुए कहा कि धत पगली, ई पुरस्कार हमका शहनाइया पे मिला है, लुंगिया पे नहीं। अतः हम कह सकते हैं कि उनका व्यक्तित्व सच्चा, सहज एवं प्रभावी रहा है और सादा जीवन उच्च विचार। मीठी बोली का महत्व विषय पर एक अनुच्छेद लिखिए। ऐसी वाणी बोलिए, यहीं से शुरू करना तो बेटर रहेगा। ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरों को शीतल करे आपहु शीतल होए। मीठा बोलना और हंस के बोलना मनुष्य के स्वभाव को दर्शाता है। भाषा के कारण ही मनुष्य इतनी उन्नति कर सकता है। मीठी बोली हमारी शिक्षा, दीक्षा, कुल की परंपरा और मर्यादा का परिचय देती है। मीठा बोलने से हम सबके दिल में राज कर सकते हैं। इस दोहे से जरूर शुरुआत करना बेटा। ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, कबीरदास जी का दोहा है। तो इससे शुरू करना और फिर इस तरह से लिखना तो आपको पूरे अंक प्राप्त हो जाएंगे। एक आदर्श विज्ञापन की कोई तीन विशेषताएं लिखिए। विज्ञापन में क्या होना चाहिए? भाषा आकर्षक। और क्या होना चाहिए देखते हैं। विज्ञापन जनता के सामने सार्वजनिक रूप से संदेश प्रस्तुत करने एक बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण साधन है। विज्ञापन एक व्यापक संदेश पहुंचाने का व्यापक माध्यम है, जिसके द्वारा संदेश को बार-बार दोहराया जाता है। विज्ञापन द्वारा एक ही संदेश को विभिन्न प्रकार के रंगों, चित्रों, शब्दों, वाक्यों तथा लाइट से सुसज्जित करके जनता तक पहुंचाए जाते हैं, जो ग्राहक को स्पष्ट और विस्तृत जानकारी देता है। निम्नलिखित अपठित काव्यांश अथवा गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। चार नंबर। श्रम होता सबसे अमूल्य धन, सब जन खूब कमाते। श्रम होता सबसे अमूल्य धन, सब जन खूब कमाते। सब अशंक रहते अभाव से, सब इच्छित सुख पाते। राजा प्रजा नहीं कुछ होता, होते मात्र मनुजी। भाग्य लेख होता न मनुज का, होता कर्मठ भुजी। अर्थात देखो यहाँ दिख रहा है श्रम की महत्वता दिखाई गई है और ये भी बताया गया है कि सब जितना करते कर्म या श्रम उतना उनको प्राप्त हो जाता। राजा प्रजा नहीं होती, कोई ऊंच नीच का भेदभाव नहीं होता, कोई मालिक या मजदूर नहीं होता, सबके राजा स्वयं होते, सब स्वतंत्रता पूर्वक जीवन जीते तो कितना अच्छा होता। ना कोई ऊंच नीच का भेदभाव होता, ना कोई जात पात का भेदभाव होता, सब बहुत अच्छे से अपना जीवन जीते। आइए देखते हैं प्रश्न किस तरह से दिए गए हैं। उपर्युक्त काव्यांश का उपयुक्त शीर्षक श्रम का महत्व या श्रम का मूल्य। राजा प्रजा नहीं कुछ होता से कवि का क्या आशय है? तो राजा प्रजा नहीं होते से कवि का आशय है कि किसी की सत्ता किसी पर नहीं होती, अर्थात अपनी स्वतंत्र एवं मनमौजी होते, अपनी सत्ता अपने हाथ में होती तथा किसी को किसी का आदेश मानने के लिए बाध्य नहीं होना पड़ता, अर्थात किसी का आदेश मानने के लिए मजबूर नहीं होना पड़ता। काव्यांश का भावार्थ बताइए। तो प्रस्तुत काव्यांश में कवि ने मानव श्रम एवं स्वच्छंदता को सर्वोपरि रखा है, सबसे ऊपर रखा है।
सामान्य जन की अभिलाषा और आकांक्षाओं का वर्णन किया है। श्रम मेहनत ही सबसे अमूल्य धन होता है। साथ ही साथ किसी को किसी प्रकार की शंका नहीं होती और अपने अनुसार इच्छित सुख पाते हैं। किसी पर किसी की सत्ता ना हो और सभी को बस अपनी मेहनत के आधार पर फल मिलता। कोई किसी के आ, मतलब दास ना होता, कोई किसी का राजा ना होता, कोई किसी के समक्ष झुका ना होता, सब अपने आम से जीते और श्रम के आधार पर उनको मिलता। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। कभी कभी लक्ष्य बहुत दूर दिखाई देता है, संदेह होने लगता है कि लक्ष्य की प्राप्ति हो पाएगी या नहीं। हाँ, ये प्रश्न आपके मस्तिष्क में भी आ रहा होगा कि बोर्ड परीक्षा है, एक मार्च को हिंदी का पेपर है या आपकी परीक्षाएं स्टार्ट हो रही हैं, तो अब हम परीक्षा में क्या करेंगे भाई, दसवीं बोर्ड है। डोंट वरी, चिंता मत करो, फिकर नॉट, तैयारी करो, जीत हो जाएगी। कभी कभी लक्ष्य बहुत दूर दिखाई देता है, संदेह होने लगता है कि इस लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे या नहीं। कई बार लक्ष्य प्राप्ति के लिए अनेक प्रयास करने पर भी असफलता मिलती है। ठीक है, तो असफलता मिलने पर भी घबराना नहीं है, उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। स्वामी विवेकानंद का कथन है। इससे मन में निराशा का भाव जागृत हो जाता है। निराशा से प्रसन्नता और शांति नष्ट हो जाती है। आशा उत्साहित करती है, निराशा का भाव अकेले नहीं आता, उसके साथ हीनता की भावना का भी जन्म होता है। असुरक्षा का भाव आता है, तनावों का बवंडर आ जाता है, मन उत्साहहीन हो जाता है। मन में निराशा को ही नहीं, आशा को बसना चाहिए। किसी भी तरह से हमें निराश नहीं होना है, हमेशा आशातीत बने रहना है, आशान्वित रहना है। जो लोग जीवन में आशावादी रहते हैं वही विपरीत परिस्थितियों में लक्ष्य की प्राप्ति करने में सक्षम होते हैं। तो आपको हमेशा आशावादी रहना है, निराशा को दूर भगा देना है, क्योंकि जहां आशा होगी वहां निराशा नहीं रहेगी। अब है उपर्युक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक, निराशा नहीं आशावादी बनो। निराशा का भाव क्यों जागृत होता है? लक्ष्य की प्राप्ति ना होने पर निराशा का भाव जागृत हो जाता है। उपयुक्त उपर्युक्त गद्यांश का सारांश लिखिए। तो कई बार किसी कार्य को पूरा करने के लक्ष्य प्राप्ति में अनेक बार प्रयास करने में भी सफलता नहीं मिलती और निराश हो जाते हैं, हताश हो जाते हैं और सुख शांति भी नष्ट हो जाती है तथा मन उत्साहहीन और तनावग्रस्त हो जाता है। इसलिए मन को निराशावादी बनने से बचाकर आशावादी बनाना है। हमेशा अपने मन में ऊर्जा बनाए रखनी है। सफलता असफलता चलता रहता है। इसका मतलब ये नहीं कि हम असफलता मिलने पर बहुत निराश हो गए और हताश होकर हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहे। जब हम गिरे थे बचपन में, जब हमने चलना सीखा था, कि हम गिरे ही पड़े रहे? अरे हम उठे और हमने चलना सीखा, बस यही जीवन का है। अपने वार्ड में व्याप्त गंदगी को दूर करने के लिए नगर पालिका अधिकारी को आवेदन पत्र लिखिए। पत्र लेखन की तरफ हम आ गए बेटा, तो जो भी हम लिखेंगे यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड स्टार्ट हो रहा है। छब्बीस बटा ए, आनंद नगर, भोपाल, मध्य प्रदेश, दिनांक बीस दस दो हजार बाईस। सेवा में श्रीमान प्रशासक महोदय, नगर निगम भोपाल।
मान्यवर, सभी ने निवेदन है कि दौलतगंज की नालियों में नियम अनुसार साफ सफाई की उचित व्यवस्था न होने के कारण क्या हो गए? मच्छर मच्छर एवं मक्खियों का प्रकोप है। फलस्वरूप कॉलोनी के लोगों में बीमारी फैलने का भय है। अतः आपसे प्रार्थना है कि नालियों की सफाई की उचित व्यवस्था कराने एवं कीटनाशक दवाई के छिड़काव कराने की शीघ्र व्यवस्था करने की कृपा करें। इसके लिए हम सभी आपके आभारी रहेंगे। सधन्यवाद। भवदीय श्यामकांत, पंद्रह खेड़ापति कॉलोनी, भोपाल। लिख सकते हैं कुछ भी। दूसरा है प्रातःकालीन सैर के लाभ बताते हुए अपने छोटे भाई को पत्र लिखिए। तो जब भी हम अनौपचारिक पत्र लिखते हैं, औपचारिक पत्र हमने देखा यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड लिखा, उसके साथ ही आप अनौपचारिक में भी लेफ्ट हैंड से शुरुआत कर सकते हैं। ये मत सोचना कि अब इसमें राइट हैंड साइड लिखा है, don't worry, left hand से भी स्टार्ट कर सकते हैं। परीक्षा भवन से जरूर स्टार्ट करिए, आवासा मार्ग याराला, दिनांक कुछ भी लिखा है यहाँ पर। उसके बाद छोटे भाई को लिखना है, छोटा भाई अनुज, बड़ा भाई अग्रज। तो प्रिय अनुज लक्ष्मण, स्नेह आशीष, तुम्हारा पत्र कल ही मिला। तुमने बताया कि तुम भी दादाजी के साथ प्रातः भ्रमण पर जाने लगे हो और उनकी अनुभवी बातें सुनने का अवसर पा रहे हो। बड़ा अच्छा लगा। इसके साथ ही मैंने तुम्हें यह बताना चाह रहा हूं कि ना सिर्फ तुम्हें उनकी ज्ञानवर्धक बातें सुनने को मिल रही हैं, अपितु इसके साथ ही प्रातः भ्रमण का लाभ मिल रहा है। प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त होता है, इस समय वातावरण एकदम साफ होता है, स्वच्छ एवं स्वास्थ्यवर्धक होता है। प्राणवायु हमारे फेफड़ों में जाती है, O2 oxygen को प्राणवायु कहते हैं, ठीक है, जो हमें आलस्य से रहित और स्वस्थ बनाती है। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ दिमाग होता है, इससे हमारी दिमागी क्षमता बढ़ती है, साथ ही शरीर में रक्त संचार भी सही तरीके से होता है, कभी बीपी लो या हाई की प्रॉब्लम नहीं होगी। इसलिए इस दिनचर्या को संभाले रखना। इसलिए मैं बड़ा भाई होने के नाते सलाह देना चाहूंगा कि प्रातः भ्रमण जो तुमने दादाजी के साथ शुरू किया है, इसे नियमित बनाए रखना। मेरी पढ़ाई अच्छी चल रही है, शेष सब कुशल है। दादाजी, पिताजी और माताजी को मेरा चरण स्पर्श कहना। तुम्हारा अग्रज, नाम लिख दें अपना या ना लिखें, काका गा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर रूपरेखा सहित सार गर्भित निबंध लिखना है। निबंध लिखते हैं तो हम उसमें संकेत बिंदु लिखते हैं। निबंध आए हैं, जैसे पहला है विद्यार्थी जीवन में नैतिक मूल्यों का महत्व, दूसरा है पर्यावरण प्रदूषण में हमारी व्यक्तिगत भूमिका, तीसरा है स्वच्छ भारत अभियान, चौथा है आजादी का अमृत महोत्सव, पांचवा है जल संरक्षण। ठीक है, इन सभी को हम देखेंगे और देखते हैं कि चार नंबर किस तरह से हम प्राप्त कर सकते हैं। बहुत ध्यानपूर्वक हमें लिखना होगा और अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करना होगा। चलिए तो चलते हैं पहले निबंध पर, विद्यार्थी जीवन में नैतिक मूल्यों का महत्व। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं बेटा, संकेत बिंदुओं को फॉलो करते हुए हमें निबंध को पूरा करना होता है और संकेत बिंदु के आधार पर हमें पैराग्राफ लिखने होते हैं। जैसे विद्यार्थी जीवन में नैतिक मूल्यों का महत्व में सबसे पहले कोई भी निबंध आएगा, तीन पॉइंट्स तो याद रखिएगा। सबसे पहला पॉइंट होता है प्रस्तावना। जैसे इंग्लिश में हम लिखते हैं ना इंट्रोडक्शन, वैसा ही रहता है प्रस्तावना। उसके बाद जो भी आपका टॉपिक आ जाए, जो भी आपकी विषय वस्तु आ जाए, उसका अर्थ, ठीक।
उसका अर्थ, और लास्ट वाला जो हमारा रहता है वो रहता है उपसंहार, उपसंहार, ठीक है। ये जो पॉइंट्स हैं वो रहते ही हैं कॉन्स्टेंटली। वैसे तो आपके प्रश्न पत्र में आ, संकेत बिंदु ये जो रहते हैं ना वो संकेत बिंदु रहते हैं, तो संकेत बिंदु आते ही आते हैं, उनका फॉलो करना है, उनको उनका अनुसरण करते हुए ही आपको निबंध लिखना है। तो सबसे पहले हम जो लिखते हैं प्रस्तावना, उसमें क्या लिखते हैं, इंट्रोडक्शन देते हैं कि इस निबंध में या इस टॉपिक में या इस विषय वस्तु में हम क्या बताने वाले हैं। प्रत्येक राष्ट्र की सामाजिक एवं सांस्कृतिक उन्नति वहां की शिक्षा पद्धति पर निर्भर करती है। ठीक है कि किसी भी राष्ट्र की उन्नति और प्रगति किस पर आधारित होती है, शिक्षा की किस तरह की शिक्षा प्रदान की जा रही है। हमारे देश में स्वतंत्रता के बाद शिक्षा क्षेत्र में काफी प्रगति हुई है और वर्तमान में कला, वाणिज्य, विज्ञान, चिकित्सा आदि अनेक संकायों के विभिन्न संवर्गों में शिक्षा का गुणात्मक एवं संख्यात्मक प्रसार भी हो रहा है। सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र या कंप्यूटर शिक्षा में भारत विश्व का अग्रणीय देश बन गया है। फिर भी एक कमी है कि यहाँ नैतिक शिक्षा पर उतना ध्यान नहीं दिया जाता। ये चिंतनीय विषय है। इससे भारतीय युवा पीढ़ी संस्कारहीन और कोरी भौतिकतावादी बनती जा रही है। कोरी भौतिकतावादी मतलब सिर्फ और सिर्फ दिखावटी संस्कृति में विश्वास करने वाली, सिर्फ फैशन फैशन में चलने वाली, कि जो सिर्फ भौतिक में भौतिकतावादी हो जाना या उपभोक्तावादी संस्कृति का अनुसरण करना कि सुंदरता या दिखावटीपन या पाश्चात्य संस्कृति जिसको हम वेस्टर्न कल्चर कहते हैं उसकी तरफ झुके जाना झुके जाना, संस्कारों से विहीन हो जाना, छोटों से किस तरह से बात करनी चाहिए, बड़ों का किस तरह से आदर सम्मान करना चाहिए, वो सब कुछ कहीं ना कहीं नैतिक मूल्यों की गिरावट हो रही है। इसके पीछे कारण यहाँ पर कहा गया है कि शिक्षा में ऐसे मूल्यों को शामिल नहीं किया गया है, तो शिक्षा पद्धति में ये मूल्य अवश्य शामिल किए जाने चाहिए। अब दूसरा है संकेत बिंदु, नैतिक शिक्षा का स्वरूप। किस तरह की हो नैतिक शिक्षा, किस तरह की शिक्षा प्रदान की जाए जिससे कि सभी पीढ़ी को या जो वर्तमान पीढ़ी है उसमें संस्कारों का समावेशन हो। प्राचीन भारत में वर्णाश्रम व्यवस्था के अंतर्गत चारित्रिक उत्कर्ष के लिए नैतिक शिक्षा पर बल दिया जाता था कि देखो किताबी ज्ञान तो कोई भी कर, प्राप्त कर सकता है, लेकिन इसका तात्पर्य ये नहीं है कि किताबी ज्ञान होने के साथ साथ उसमें नैतिक शिक्षा भी है। किस तरह से बात करना है, मन में दया की भावना, करुणा की भावना, ममता की भावना, परोपकार की भावना, सहानुभूति की भावना, समानुभूति की भावना, ये सभी आती हैं नैतिकता के अंतर्गत। ठीक है, तो उसके उत्कर्ष के लिए नैतिक शिक्षा पर बल दिया जाता था। कब की बात की जा रही है? भारत, प्राचीन भारत में जब वर्णाश्रम थी, उस समय विद्यार्थियों में नैतिक आदर्शों को अपनाने की होड़ लगी रहती थी। इस कारण वे संस्कार संपन्न होकर गृहस्थ जीवन में प्रवेश करते थे। लेकिन सैकड़ों वर्षों तक पराधीन रहने से जब भारत पर विदेशियों का आक्रमण हुआ और भारत उनका गुलाम हो गया तो कैसे वो संस्कार विहीन होता चला गया या किस तरह से नैतिकता का पतन होता चला गया, उसका ही कारण है कि आज हमारी जो पीढ़ी है वो संस्कारों से कई कोसों दूर जा रही है। तो अब क्या हुआ कि जब पराधीन हुआ तो इसका शिक्षा का स्वरूप चरित्र निर्माण ना होकर केवल अर्थोपार्जन हेतु बन गया। अर्थोपार्जन मतलब सिर्फ अर्निंग, पैसे कमाना है, पेट पालना है, यही शिक्षा है। नैतिकता क्या होनी चाहिए, संस्कार क्या होनी चाहिए, वो शायद पाठ्यक्रम से जैसे हटा ही दिया गया। इस कारण यह नैतिक शिक्षा का ह्रास हुआ। ह्रास मतलब जैसे समापन सा होता गया। कर्तव्य निष्ठा, अब देखो नैतिक के अंतर्गत क्या-क्या मूल्य हैं। कर्तव्य निष्ठा, कर्तव्य के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित, कर्म के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित, परोपकार की भावना, सद्भावना, मानवीय संवेदना। मानवीय संवेदना मतलब एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करना, उद्भव आचरण आदि का अभाव इसी नैतिक शिक्षा के ह्रास का परिणाम माना जाता है। इस स्थिति की ओर ध्यान देकर अब प्रारंभिक माध्यमिक शिक्षा स्तर पर नैतिक शिक्षा का समावेश किया जाने लगा है। और अगला है, अब ये जो संकेत बिंदु है, नैतिक शिक्षा का समायोजन। भारतीय संस्कृति के उपासक लोगों ने वर्तमान शिक्षा पद्धति के गुण दोषों का चिंतन करने तक शिक्षा के प्रसार का समर्थन किया। फलस्वरूप या परिणाम स्वरूप क्या हुआ, विद्यार्थियों के लिए नैतिक शिक्षा का स्तर अनुसार समायोजन किया जाने लगा है कि प्राइमरी, फिर मिडिल, फिर हाई, फिर हायर एजुकेशन में किस तरह से नैतिकता का समावेशन हो, वो पाठ्यक्रम में अब शामिल किया जाने लगा है। प्राचीन नीति शिक्षा से संबंधित आख्यानों, कथाओं एवं ऐतिहासिक महापुरुषों के चरित्रों आदि को आधार बनाकर नैतिक शिक्षा की पाठ्य सामग्री तैयार की गई है। संस्कार संपन्न नागरिकों का निर्माण विद्यार्थी जीवन में होता ही है। इस बात का ध्यान रखकर नैतिक शिक्षा का समायोजन किया गया है। अगला पॉइंट है, अगला बिंदु है नैतिक शिक्षा की उपयोगिता। आखिर क्यों नैतिक शिक्षा दी जाए? नैतिक शिक्षा की उपयोगिता व्यक्ति, समाज और राष्ट्र इन सभी के लिए है। विद्यार्थी जीवन में तो नैतिक शिक्षा का विशेष महत्व और उपयोगिता है, क्योंकि इसी काल में विद्यार्थी एक सुनियोजित ढांचे में अपने आप को तैयार करता है और फिर यही एक सुखी, संपन्न और सभ्य नागरिक होकर समाज की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेता है। विद्यार्थी जीवन में नैतिक शिक्षा का विशेष महत्व और उपयोगिता है। नैतिक शिक्षा के द्वारा ही विद्यार्थी अपने चरित्र एवं व्यक्तित्व का सुंदर निर्माण करता है। कैरेक्टर किस तरह से होना चाहिए, पर्सनालिटी किस तरह से होनी चाहिए, ये सब विद्यार्थी जीवन में ही होता है। तभी तो कहा गया है ना, काक चेष्टा वकुल ध्यानम श्वान निद्रा तथैव च अल्पहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंच लक्षणम।
नैतिक शिक्षा से मंडित मतलब नैतिक शिक्षा से परिपूर्ण विद्यार्थी का अपना भविष्य उज्जवल गरिमा में बनता है तथा देश के भावी नागरिक होने से उनसे समस्त राष्ट्र को नैतिक आचरण का लाभ मिलता है। अतएव प्रशस्त जीवन निर्माण के लिए विद्यार्थी जीवन में नैतिक शिक्षा की विशेष उपयोगिता है। अगला बिंदु है उपसंहार, जिसको अंग्रेजी में कंक्लूजन कहते हैं। नैतिक शिक्षा मानव व्यक्तित्व के उत्कर्ष और संस्कारित जीवन का प्रमुख साधन है। इससे भ्रष्टाचार, स्वार्थपरता, प्रमाद, छल, कपट तथा असहिष्णुता। असहिष्णुता मतलब सहिष्णुता का अर्थ होता है सहनशीलता, असहिष्णुता मतलब असहनशीलता आदि दोषों का निवारण हो जाता है। संयम, धैर्य, ये सब कुछ नैतिकता में शामिल है। धैर्य रखना चाहिए, शांति से काम लेना चाहिए, क्रोध मत कीजिए, प्रेम से व्यवहार कीजिए, सद्व्यवहार अपनाइए, सदकर्म पर चलिए। क्या है ये नैतिक मूल्य ही तो है बेटा। जीवन का विकास दर एवं उच्च आदर्शों से होता रहे, इसके लिए नैतिक शिक्षा का प्रचार प्रसार अपेक्षित है। अतः विद्यार्थियों को नैतिक शिक्षा ग्रहण करने का प्रयास अवश्य करना चाहिए। ये जो हमारे आदर्श होते हैं, जो भी हमारे मूल्य रहते हैं, आदर्श, ठीक है, उन पर हमें बहुत एक नहीं कि हमारे प्रिंसिपल्स हैं और इन प्रिंसिपल्स का हम आजीवन पालन करेंगे, अपने कुछ सिद्धांत होते हैं। अब हम चलते हैं पर्यावरण प्रदूषण में हमारी व्यक्तिगत भूमिका। अब कहने को तो सब यही कहते हैं, अब भाई मैंने थोड़ी कुछ प्रदूषित किया है, क्या कर सकते हैं, एक अकेला भला कैसे स्वच्छ वातावरण का निर्माण कर सकता है। लेकिन एक एक व्यक्ति ही मिलकर बहुत कुछ करता है, बहुत कुछ कर सकता है, समाज को एक सही मार्ग दिखला सकता है। एक एक व्यक्ति जब जुट एकजुटता के साथ कार्य करते हैं, कहते हैं ना, एक व्यक्ति से परिवार बना, ठीक है, परिवार से मिलकर समाज बना और समाज से मिलकर राष्ट्र का निर्माण हुआ। तो पर्यावरण प्रदूषण में हमारी व्यक्तिगत भूमिका क्या हो सकती है कि एक इंडिविजुअल, एक व्यक्ति किस तरह से पर्यावरण प्रदूषण को रोकने में अहम भूमिका निभा सकता है। सबसे पहले प्रस्तावना, प्रदूषण से तात्पर्य या प्रदूषण का अर्थ, प्रदूषण के प्रकार आप कई मतलब विगत कक्षाओं से पढ़ते आ रहे हैं। जल है, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, रासायनिक प्रदूषण, रेडियोधर्मी प्रदूषण। अब चौथा बिंदु है प्रदूषण रोकने के उपाय और पांचवा है उपसंहार। सबसे पहले हम देखेंगे प्रस्तावना। दैवीय गुणों के विकास के लिए आसुरी वृत्तियों के प्रतिरूप खर और दूषण को त्रेता में भगवान राम ने मारा था। खर दूषण त्रिपुरा असिबाली, ये श्री राम ने इनका वध किया था। सप्तऋषियों ने डाकू रत्नाकर की हिंसा वृत्ति को मारकर महर्षि वाल्मीकि बनने का मार्ग प्रशस्त किया था। रत्नाकर डाकू थे और वही ऋषि वाल्मीकि बन गए थे। सब घटनाएं मनुष्य के चित्त वृत्ति का प्रदूषण दूर करने की थीं कि मन में भी प्रदूषण है।
ठीक है, यदि मन में बुरे भाव हैं अर्थात मन प्रदूषित है, जैसे छल, कपट, द्वेष, नफरत, ईर्ष्या, लालसा, ये सारी भावनाएं मतलब मन प्रदूषण है। उसी के स्थान पर यदि रहे कौन कौन सी भावना, प्रेम, स्नेह, परोपकार, दया, करुणा, ममता, ये सब भावनाएं हैं, त्याग, संयम, धैर्य, तब मन पवित्र है। तो यहाँ पर इस तरह से बुरी भावनाओं को हटाकर अच्छी भावनाओं का निवास करना ही स्वच्छता है। उसी तरह से समाज में या जो वातावरण में अवांछनीय पदार्थ हैं उनको हटाना और सही से चलना ही आता है उसके अंतर्गत। ठीक है, सब घटनाएं मनुष्य के चित्तवृत्ति का प्रदूषण दूर करती थी, तब भौतिक प्रदूषण नहीं के बराबर था, मतलब भौतिक प्रदूषण बिल्कुल नहीं के बराबर था। भागीरथ जो एक अच्छे अभियंता भी थे, अपने पुरुषार्थ से गंगा को लोक कल्याण के लिए भारत भूमि पर लाए थे। गंगा का जल रासायनिक दृष्टि से अमृत तुल्य है, ये आप भी जानते हैं। ऐसे ही नहीं कहा है कि गंगा पवित्र नदी है, रासायनिक दृष्टि से भी गंगा का जो जल है वो पवित्र है, अमृत के समान है। उसमें कभी विकार नहीं होता, कितने भी दिनों, महीनों, वर्षों तक रखा रहेगा उसमें कीड़े नहीं पड़ते हैं, जबकि अन्य जल में जल खराब हो जाता है। ना वह सड़ता है, बल्कि अपने औषधीय गुणों के कारण कई असाध्य रोगों के लिए रामबाण इलाज है। तभी तो कहा गया है औषधम जानवी तोयम वेदो नारायणो हरिः, अर्थात जब सब दवाएं असफल हो जाएं तो गंगा जल एकमात्र औषधि है और नारायण एकमात्र वैद्य हैं, जल ही जीवन है। अब हम चलते हैं प्रदूषण का अर्थ कि आखिर क्या है प्रदूषण। जीवन के लिए संतुलित वातावरण अत्यंत आवश्यक है। बैलेंस्ड, सब कुछ बैलेंस्ड हो तब जाकर हमारा जीवन सुचारू रूप से चलता है। वातावरण के इन घटकों में हानिकारक बाह्य घटकों के प्रवेश से वातावरण प्रदूषित हो जाता है, जो सभी जीवधारियों के लिए हानिकारक हो जाता है। वातावरण के दूषित हो जाने को प्रदूषण कहा जाता है, जो मुख्यतः जल, वायु, ध्वनि आदि में सर्वत्र व्याप्त है, सब जगह हो गया है। प्रदूषण के प्रकार, जल प्रदूषण, जल जीवन का पर्याय है, बिना जल के जीवन असंभव है। जल भी स्वच्छ और विकार रहित होना चाहिए। यदि दूषित जल का हमने सेवन किया तो हम बीमार हो जाते हैं और फिर ऐसे रोग हमें पीड़ित करते हैं जो असाध्य होते हैं। जैसे जल भी स्वच्छ और विकार रहित होना चाहिए। उद्योग धंधों का कचरा, रासायनिक तत्व आदि नदियों में मिलते रहते हैं, ये जमीन के अंदर जाकर भूमिगत जल को प्रदूषित करते हैं। वायु प्रदूषण, वायुमंडल में विभिन्न प्रकार की गैसें अपनी आपसी क्रिया द्वारा संतुलित अवस्था में रहकर जीव जगत के लिए प्राणवायु ऑक्सीजन की निश्चित मात्रा सुनिश्चित करती हैं। वृक्षों के कटान, उद्योग धंधों के धुएं और कचरे से यह संतुलन बिगड़ जाता है। वायुमंडल में ऑक्सीजन कम हो जाती है तथा कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। यही वायु प्रदूषण होता है। अब हम चलते हैं ध्वनि प्रदूषण, नॉइस पॉल्यूशन जिसको कहते हैं। अनेक प्रकार के वाहन जैसे मोटर, कार, बस, जेट विमान, ट्रैक्टर, लाउड स्पीकर्स, बाजे, कारखानों के सायरन, मशीनों से होने वाली आवाजों से ध्वनि प्रदूषण होता है। अत्यधिक ध्वनि प्रदूषण से आपको पता है ना, जो कानों की सुनने की क्षमता है उसमें भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, तभी तो उसको ध्वनि प्रदूषण कहा है। ध्वनि की ये लहरें जीवनधारियों की क्रियाओं को प्रभावित करती हैं। अत्यधिक तेज ध्वनि से लोगों में सुनने की क्षमता कम हो जाती है, नींद भी ठीक प्रकार से नहीं आती, यहाँ तक कि कभी-कभी पागलपन का रोग भी उत्पन्न हो जाता है। यदि अत्यधिक साउंड आता रहे तो व्यक्ति अपना मानसिक संतुलन भी खो बैठता है। रासायनिक प्रदूषण में प्रायः कृषक अधिक तल अधिक फसल उत्पादन के लिए कीटनाशक और रोगनाशक दवाइयों और रसायनों का प्रयोग करते हैं, जो स्वास्थ्य पर हानिकारक प्रभाव डालते हैं। आधुनिक पेस्टिसाइड्स का अंधाधुंध प्रयोग भी लाभ के स्थान पर हानि पहुंचाता है। अब ज्यादा फसल का उत्पादन करने के लिए या फिर आ, भाई ज़्यादा उत्पादन करना है, इतनी एकड़ ज़मीन है लेकिन पैदावार ज़्यादा होनी चाहिए, तो रसायनों का छिड़काव किया जा रहा है। फसल तो आप अभी तो उत्पादन तो ज़्यादा ले लोगे, लेकिन आगे चलकर वो भूमि बिल्कुल बंजर भूमि में परिवर्तित हो जाएगी, तो इस पर हमें रोक लगानी होगी। रेडियोधर्मी प्रदूषण क्या है? परमाणु शक्ति उत्पादन केंद्रों और परमाणविक परीक्षण से भी जलवायु तथा पृथ्वी का प्रदूषण होता है। परमाणु विस्फोट के स्थान पर तापक्रम इतना अधिक हो जाता है कि धातु तक पिघल जाती है, मेटल तक पिघल जाते हैं, जो आज की पीढ़ी के लिए ही नहीं अपितु आने वाली पीढ़ियों के लिए भी हानिकारक है। अब प्रदूषण रोकने के उपाय क्या है? आप एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते क्या करेंगे? प्रदूषण को रोकने के कौन-कौन से उपाय करेंगे? प्रदूषण को रोकने के लिए व्यक्तिगत और सरकारी दोनों ही स्तरों पर प्रयास किए जाने आवश्यक है। वैज्ञानिक तरीके से भी किए जाएं, सरकारी तरीके से भी किए जाएं और व्यक्तिगत तरीके से भी किए जाएं। प्रदूषण के निवारण एवं नियंत्रण के लिए भारत सरकार ने कई महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं, जैसे वाहनों से निकलने वाले धुएं की जांच की व्यवस्था करना, नए उद्योगों को लाइसेंस दिए जाने से पूर्व उन्हें औद्योगिक कचरे के निस्तारण की समुचित व्यवस्था करना कि कहाँ से आपकी जो नालियों का ये सीवेज वो कहाँ होना चाहिए, और इसकी पर्यावरण विशेषज्ञों से स्वीकृति प्राप्त करना अनिवार्य होगा। वनों की अनियंत्रित कटाई को रोकने के लिए कठोर नियम बनाए जाना भारत सरकार की महत्वपूर्ण कार्यशैली है। अब हम चलते हैं उपसंहार की ओर। सरकार प्रदूषण की रोकथाम के लिए पर्याप्त सजग है। पर्यावरण के प्रति जागरूकता से ही हम और अधिक अच्छा एवं स्वस्थ जीवन जी सकेंगे और आने वाली पीढ़ी को प्रदूषण के अभिशाप से मुक्ति दिला सकेंगे। ठीक है, तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। अगला है हमारा स्वच्छ भारत अभियान, जो आपने सुनी होगी पंक्ति, स्वच्छ भारत का इरादा कर लिया हमने, हम्म, देश से अपने वादा कर लिया हमने। तो कैसा वादा किया है कि हम सब मिलकर भारत को स्वच्छ बनाएंगे। आसपास कहीं भी कचरा होगा तो हम स्वयं उठको उसको उठाकर डस्टबिन में डालेंगे या फेंकेंगे। ये नहीं कि क्या हुआ हमारे घर में थोड़ी है, यहाँ हम क्या करें। तो एक एक करके जब हम कदम बढ़ाएंगे तभी जाकर सफलता प्राप्त कर पाएंगे। ठीक है, स्वच्छ भारत प्रस्तावना जो कि सबसे प्रथम बिंदु होता है।
स्वच्छ भारत अभियान भारत सरकार की सराहनीय कोशिश है। देखा जाए तो अपने आसपास साफ सफाई रखना हमारी नैतिक जिम्मेदारी है। अगर सभी को अपनी जिम्मेदारियों का आभास होगा तो इस अभियान की जरूरत ही नहीं पड़ती भाई, क्योंकि हम देखते हैं कि जहां कहीं भी पशु भी बैठते हैं वो भी अपनी पूंछ से साफ सुथरा स्थान करके बैठते हैं। हम मनुष्य हैं, सर्वश्रेष्ठ प्राणी हैं, बुद्धिमान प्राणी हैं, तो हम क्यों क्यों अपने भारत को, अपने स्थान को स्वच्छ नहीं रख सकते, अर्थात रख सकते हैं। कितनी शर्मिंदगी की बात है कि हर कोई अपना घर तो जरूर साफ करता है, लेकिन अपनी सारी गंदगी, सारा कूड़ा कचरा बाहर गलियों या सड़कों और चौराहों पर फेंक देते हैं। ये नहीं सोचते कि पूरा देश ही हमारा घर है, इसे भी साफ रखना होगा। कोई पड़ोसी या बाहर का नहीं आएगा जो साफ करे, इसे हमें ही साफ करना होगा। स्वच्छ भारत अभियान का आरंभ अपने माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी ने गांधी जयंती के अवसर पर 2 अक्टूबर सन 2014 को इस अभियान का आगाज किया। भारत को स्वच्छ करने की परिवर्तनकारी मुहिम चलाई गई। भारत को साफ सुथरा देखना गांधी जी का सपना था। गांधी जी हमेशा लोगों को अपने आसपास साफ सफाई रखने के लिए बोलते थे और उसी आ, को आगे बढ़ाने की जो मुहिम वो छेड़ी माननीय प्रधानमंत्री जी ने। स्वच्छ भारत के माध्यम से विशेषकर ग्रामीण अंचल के लोगों के अंदर जागरूकता पैदा करना है। वो शौचालय को प्रयोग करें, खुले में ना जाएं, इससे तमाम बीमारियां भी फैलती हैं जो कि किसी के लिए भी अच्छा नहीं है। इस मिशन में सहयोग देने वाली बड़ी बड़ी हस्तियों में हिस्सा लिया। इस मिशन का प्रचार प्रसार का जिम्मा 11 लोगों को दिया गया जो कि निम्नलिखित है, जैसे सचिन तेंदुलकर जी, बाबा रामदेव जी, सलमान खान जी, अनिल अंबानी जी, प्रियंका चोपड़ा जी, शशि थरूर, मृदुला सिन्हा, कमल हसन, विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी, तारक मेहता का उल्टा चश्मा सीरियल की पूरी टीम और भी कई लोगों ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। हम कहते हैं सिर्फ ये ही क्यों, हम हर एक को निभानी होगी स्वच्छता की जिम्मेदारी। गांधी जी की 145वीं जयंती को शुरू हुआ यह अभियान 2 अक्टूबर सन 2019 को पूरे पांच वर्ष पूरे कर चुका है। जैसा कि 2019 तक भारत को पूर्ण रूप से ओपन डेफिकेशन फ्री, खुले में शौच मुक्त बनाने का लक्ष्य रखा गया था। यह लक्ष्य पूर्णतः फलीभूत तो नहीं हुआ, परंतु इसके आंकड़ों में आश्चर्यजनक रूप से उछाल आया है, अर्थात कुछ तो परिवर्तन आए हैं जो कि सकारात्मक है। अगला है आजादी का अमृत महोत्सव। किसी भी देश का भविष्य तभी उज्जवल होता है जब वह अपने पिछले अनुभवों और विरासत के गौरव के साथ पल बढ़ चुका हो। हम सभी जानते हैं कि भारत के पास एक समृद्ध ऐतिहासिक चेतना और सांस्कृतिक विरासत का एक अथाह भंडार है जिस पर हमें गर्व होना चाहिए। इस ऐतिहासिक सांस्कृतिक राष्ट्रीय चेतना को भारत के घर घर पहुंचाने के लिए प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद, गुजरात में साबरमती आश्रम से एक पद यात्रा, पद यात्रा समझते हो, पैदल चलने वाली यात्रा, पद मतलब पैर, उस यात्रा को उन्होंने अंजाम दिया था। को हरी झंडी दिखाकर स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ के लिए समर्पित आजादी के अमृत महोत्सव कार्यक्रम का उद्घाटन किया। आजादी का अमृत महोत्सव 15 अगस्त 2022 से 75 सप्ताह पहले शुरू हुआ था और 15 अगस्त 2023 तक चलेगा।
आजादी के अमृत महोत्सव का मतलब होता है स्वतंत्रता सेनानियों से प्राप्त प्रेरणा का अमृत, आजादी का अमृत महोत्सव। जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी हैं, जो जिन्होंने मातृभूमि के लिए अपना सर्वस्व समर्पण कर दिया, उनकी याद में ये चलाया गया है। स्वतंत्रता का अमृत यानी नए विचारों का अमृत, नए संकल्पों का अमृत, स्वतंत्रता का अमृत है एक ऐसा पर्व जिसमें भारत आत्मनिर्भर होने का संकल्प लेता है। स्वतंत्रता संग्राम, प्रबोधन, नींव और उद्देश्य, दस पंक्तियां और निष्कर्ष। तो सबसे पहले हम देखेंगे स्वतंत्रता संग्राम। सबसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सन अठारह सौ सत्तावन, जब झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेजों के दांत खट्टे करवा दिए, नाकों चनो चब्बाए, अर्थात वही सिंहासन हिल उठे, राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी, चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हरबोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। महात्मा गांधी जी की विदेश से वापसी, देश को फिर से सत्याग्रह की शक्ति की याद दिलाना, लोकमान्य तिलक जी का पूर्ण स्वराज का आह्वान। क्या था उनका कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में आजाद हिंद फौज का दिल्ली चलो वाला नारा, और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, भला कौन भूल सकता है। इतिहास के इस गौरव को याद रखने के लिए हर राज्य के हर क्षेत्र में इस दिशा में प्रयास किए जा रहे हैं। देश ने दो साल पहले ही दांडी यात्रा स्थल के पुनर्गठन का काम पूरा कर लिया है। अंडमान में जहां नेताजी सुभाष जी ने देश की पहली स्वतंत्र सरकार बनाकर तिरंगा फहराया था, अंडमान की बात की जा रही है, वहां देश ने उस भूले बिसरे इतिहास को फिर से भव्य रूप देने का प्रयास किया है। ठीक है, और साथ ही साथ अंडमान और निकोबार के द्वीपों का नाम स्वतंत्रता संग्राम के नाम पर रखा गया है। चाहे जलियांवाला बाग हो या पाइका आंदोलन की स्मृति हो, सभी स्मारकों पर काम पूरा हो गया है। दशकों से भुला दिए गए बाबा साहेब से जुड़े स्थानों में देश ने पंच तीर्थ का निर्माण किया है। लोकमान्य तिलक का पूर्ण स्वराज का आह्वान, आजाद हिंद फौज का दिल्ली चलो नारा, महात्मा गांधी का भारत छोड़ो आंदोलन को भारत का हर नागरिक कभी नहीं भूल सकता। हम सभी को मंगल पांडे, तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, पंडित नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, अंबेडकर जी से प्रेरणा मिलती है और हम सभी इनके पद चिन्हों पर चलकर अपने भारत को गौरवान्वित रखेंगे। प्रबोधन, भारत को आजादी दिलाने के लिए देश के कोने-कोने से पुरुष, महिलाओं और युवाओं ने असंख्य तपस्याओं का बलिदान दिया था। स्वतंत्रता आंदोलन की इस ज्योति को पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण हर दिशा में, हर क्षेत्र में निरंतर जगाने का कार्य हमारे संत महंतों और आचार्यों ने किया। भक्ति आंदोलन ने एक तरह से राष्ट्रव्यापी स्वतंत्रता आंदोलन की रीढ़ तैयार की। अब रीढ़ समझते हो बेटा? रीढ़ मतलब हमारी बैकबोन, रीढ़ की हड्डी जब सही होती है तभी हम सीधे चल सकते हैं। उसी प्रकार से जो मजबूती प्रदान करती है हमारे समाज को, उसको रीढ़ कहा जाता है। तो ये सब है आंदोलन की रीढ़ तैयार की, एक ऐसा जुट बनाया जिससे सभी एकजुटता के साथ आगे बढ़े। नमक उस समय भारत की आत्मनिर्भरता का प्रतीक था जब गांधी जी ने दांडी यात्रा की और नमक कानून को तोड़ा। अंग्रेजों ने भारत की इस आत्मनिर्भरता को खत्म करने का प्रयास करने के साथ साथ उनके मूल्यों पर प्रहार भी किया। उस समय भारत के लोगों को इंग्लैंड से आने वाले नमक पर निर्भर रहना पड़ता था। गांधी जी ने इस देश के इस पुराने दर्द को समझा और जनता से जुड़ी इस नब्ज को पकड़ने में सफल रहे। यह आंदोलन हर भारतीय का संकल्प बनने में सफल रहा, क्योंकि हमारे देश में नमक को एक प्रकार से वफादारी का प्रतीक भी माना जाता है। कहते हैं ना, साहब मैंने आपका नमक खाया है तो अब वफादारी भी करना है। तो नमक ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। आज भी हम कह सकते हैं कि हमने देश का नमक खाया है और देश का नमक खाया है तो देश के प्रति वफादारी करेंगे ही करेंगे और हम अपने जान या अपने प्राणों की न्यौछावर कर देंगे, परंतु अपने देश पर आंच नहीं आने देंगे। इसलिए ना ही नमक बहुत कीमती चीज है, बल्कि ऐसा इसलिए क्योंकि नमक हमारे लिए श्रम और समानता का प्रतीक है। जब हम ब्रिटिश शासन के उस युग के बारे में सोचते हैं जब देश का हर व्यक्ति स्वतंत्रता की प्रतीक्षा कर रहा था, तो यह विचार स्वतंत्रता के इस 75 वर्ष के उत्सव को और भी महत्वपूर्ण बना देता है। आजादी का अमृत महोत्सव आजादी की लड़ाई की यादों को ताजा करने के साथ साथ आजाद भारत के सपनों को और कर्तव्यों को देश के सामने रखकर आगे बढ़ने की प्रेरणा भी देगा। नींव और उद्देश्य क्या है इसका उद्देश्य? देखो, भारत के प्रधानमंत्री ने स्वतंत्र और प्रगतिशील भारत, इसकी विविध आबादी और इसके समृद्ध इतिहास के 75 गौरवशाली वर्षों का जश्न मनाने के लिए भारत की आजादी के अमृत महोत्सव की पहल शुरू की। इस अमृत महोत्सव के पांच मुख्य स्तंभ हैं। स्तंभ समझते हो, पिलर्स। पहला है स्वतंत्रता संग्राम, दूसरा है 75 वर्षों में उपलब्धियां, तीसरा है योजनाएं, चौथा है संकल्प और पांचवा है कार्य। तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 12 मार्च 2021 को भारत की आजादी का अमृत महोत्सव पहल की घोषणा की गई। यह पहल भारत के स्वतंत्रता दिवस की 75वीं वर्षगांठ तक जारी रही। इस पहल आजादी का अमृत महोत्सव को शुरू करने के पीछे का विचार युवा पीढ़ी को स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान के प्रति जागरूक करना था और उन्हें श्रद्धांजलि देना था। यह पहल उन्हें उन महापुरुषों के सपनों को जानने में करेगी जिन्होंने न केवल आजादी के लिए लड़ाई लड़ी बल्कि इसके लिए अपने बहुमूल्य जीवन का भी बलिदान दिया, ताकि वर्तमान पीढ़ी ये समझ सके कि आजादी हमें यूं ही नहीं मिल गई है। इसके लिए हमारे देश के अनगिनत वीर जवानों ने अपने रक्त को बलि दी है, रक्त की, ठीक है। यह महोत्सव भारत के उन सभी स्वतंत्रता सेनानियों को समर्पित है जिन्होंने भारत को अंग्रेजों से मुक्त कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस अभियान के पीछे एक और मकसद भारत को आत्मनिर्भर बनाना है।
आजादी के अमृत महोत्सव में भारत की आजादी की 75वीं वर्षगांठ मनाने के लिए भारत सरकार द्वारा विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं और इसमें विद्यार्थीगण भी बढ़ चढ़कर भाग लेते हैं। बहुत सारी प्रतियोगिताओं का आयोजन भी किया जाता है। इस संबंध में भारत सरकार ने दो हजार दो सौ उनसठ सदस्यों की एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है और समिति के प्रमुख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। ऐसे अनगिनत गुमनाम स्वतंत्रता सेनानी हैं जिन्होंने स्वतंत्र भारत की उपस्थिति के लिए अपने आराम और जीवन का बलिदान दिया है। भारत सरकार ऐसे नायकों को उजागर करना चाहती है, उन्हें श्रद्धांजलि देना चाहती है। अभियान का उद्देश्य है देश के विकास और प्रगति में युवाओं की जागरूकता और रुचि को बढ़ाना। आजादी का अमृत महोत्सव देश में स्थानीय व्यापार और विनिर्माण को भी बढ़ावा देता है ताकि भारत जल्द से जल्द आत्मनिर्भर बन सके और हम किसी अन्य देश पर किसी भी बात के लिए निर्भर ना रहें। इस अभियान में हमारे देश की विभिन्न संस्कृतियों को जानने का मौका मिलेगा। विविधता में एकता भी आजादी के अमृत महोत्सव अभियान के उद्देश्यों में से एक है। ठीक है, विविधता में एकता भारत की विशेषता, अनेकता में एकता भारत की विशेषता। आजादी के अमृत महोत्सव पर 10 पंक्तियां हैं, उनको ध्यान से सुनिए और अपने जीवन में अमल भी कीजिए। पहली है, आजादी का अमृत महोत्सव भारत के स्वतंत्रता सेनानियों की उपलब्धियों, विजयों और बलिदानों को मनाने और जानने के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू की गई एक पहल है। आजादी का अमृत महोत्सव का अर्थ है स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे करना। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस अभियान की शुरुआत 12 मार्च 2021 से की थी। यह महोत्सव 15 अगस्त 2023 तक जारी रहेगा। इस पहल का उद्देश्य भारत के गुमनाम स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदानों और उपलब्धियों के बारे में आम लोगों को जागरूक कराना है, विशेष तौर से युवा पीढ़ी। यह आत्मनिर्भरता की आवश्यकता पर भी जोर देता है। साथ ही साथ आजादी का अमृत महोत्सव भारत के प्रत्येक नागरिक को अपनी छिपी प्रतिभा और क्षमताओं को खोजने के लिए प्रोत्साहित करता है। जैसे अभी मैंने कहा ना, कहीं-कहीं बहुत से प्रतियोगिताएं की जाती हैं, ड्राइंग कंपटीशन, तो काव्य लेखन प्रतियोगिता, भाषण प्रतियोगिता, ठीक है, चित्रकला प्रतियोगिता, बहुत सारी प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है जिससे जो छिपी प्रतिभाएं हैं उनको भी प्रोत्साहन मिल सके और वे भी निखर सकें। इसका यह भी उद्देश्य है कि लोग भारत की बेहतरी में अपना योगदान दें। यह महोत्सव भारत के स्वतंत्रता संग्राम के उन सभी गुमनाम नायकों को समर्पित है जिन्होंने भारत की स्वतंत्रता के लिए अपने जीवन की परवाह नहीं की और अपने बहुमूल्य जीवन का बलिदान दिया। आजादी के अमृत महोत्सव के मुख्य विषय स्वतंत्रता 2.0 या 2.0, विश्व गुरु भारत, आत्मनिर्भर भारत, विचार उपलब्धियां एवं संकल्प, भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत है। विचार उपलब्धियां और संकल्प, भारत की विरासत और गुमनाम नायकों के बारे में भी जानना है।
निष्कर्ष, यह हम सभी का सौभाग्य है कि हम स्वतंत्र भारत के इस ऐतिहासिक काल को देख रहे हैं, जिसमें भारत प्रगति की नई ऊंचाइयों को छू रहा है। आज के स्वतंत्र भारत का नाम दुनिया में अग्रिम पंक्ति में लिखा हुआ है। इस पुण्य अवसर पर हम बापू के चरणों में अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए देश का नेतृत्व करने वाले सभी महान व्यक्तियों के चरणों में नमन करते हैं, जिन्होंने देश के स्वतंत्रता संग्राम में अपना बलिदान दिया। अब हम चलते हैं जल संरक्षण की ओर। भविष्य में जल की कमी की समस्या को सुलझाने के लिए जल संरक्षण जल संरक्षण या जल ही बचाना है। जल को किस तरह से प्रदूषित होने से बचाना होगा, जल को किस तरह से कम होने से बचाना होगा, ये सब हम पर निर्भर है। भारत और दुनिया के दूसरे देशों में जल की भारी कमी है, जिसकी वजह से आम लोगों को पीने और खाना बनाने के साथ ही रोजमर्रा के कार्यों को पूरा करने के लिए जरूरी पानी के लिए लंबी दूरी तय करनी पड़ती है, जबकि दूसरी ओर पर्याप्त जल के क्षेत्रों में अपनी दैनिक जरूरतों से ज्यादा पानी लोग बर्बाद कर रहे हैं। एक ओर प्यासे को पानी की भी प्राप्ति नहीं हो रही और दूसरी ओर इस तरह से जल बर्बाद किया जा रहा है। तो इसमें किस तरह से तालमेल बिठाया जाए या कैसे संतुलन बिठाया जाए, ये हमें सोचना होगा। हम सभी को जल के महत्व और भविष्य में जल की कमी से संबंधित समस्याओं को समझना चाहिए। हमें अपने जीवन में उपयोगी जल को बर्बाद और प्रदूषित नहीं करना चाहिए तथा लोगों के बीच जल संरक्षण और बचाने को बढ़ावा देना चाहिए। अब हम चलते हैं प्रस्तावना की ओर। धरती पर जीवन के लिए तीन चीजों का होना बहुत आवश्यक है, हवा, पानी और भोजन। किसी एक का ना होना हमारे अस्तित्व के लिए खतरा पैदा कर सकता है। इनमें से जल हमारे लिए अमूल्य है। किसी ने खूब ही कहा है कि जल है तो जीवन है। जल एक प्राकृतिक संपत्ति है। बिना जल के हमारे अस्तित्व के बारे में कल्पना करना भी मुश्किल है। वैसे तो पृथ्वी पर सत्तर प्रतिशत भाग पानी है, लेकिन उनमें से केवल एक प्रतिशत पानी ही अब हमारे लिए पीने योग्य बचा है। इसलिए जल की सही मात्रा में उपयोग करना बहुत आवश्यक है। जल संरक्षण करना भी एक कला है। किस तरह से जल का उपयोग करें, सदुपयोग करें, ये हम सबको जानना भी होगा और जागरूक भी करना होगा। जल संरक्षण क्या है? पानी का सही तरीके से इस्तेमाल करना और पानी का बचाव करना, उसे जल संरक्षण कहते हैं। जल संरक्षण के लिए हम अलग-अलग तरीके का इस्तेमाल करते हैं जिससे हम जल को स्वच्छ और प्रदूषण विहीन संग्रह कर सकें। हमें हमारे दैनिक काम के लिए समय से रात तक पानी की जरूरत रहती है। इनमें से ज्यादातर पानी हम बिना उपयोग किए व्यर्थ कर देते हैं, लेकिन जल संरक्षण का प्रयोग करके हम निश्चित पानी का बचाव कर सकते हैं। जल का महत्व कौन नहीं जानता, फिर भी जानते बूझते हुए जल को बर्बाद कर रहे हैं। जल ही जीवन है, ये हमेशा हम सुनते हैं, लेकिन मानते कितना है? क्या हम जल की रक्षा जीवन की तरह करते हैं?
जिस तरह से हम अपने प्रति केयरफुल रहते हैं, क्या उतने ही हम जल के बचाने के लिए केयरफुल रहते हैं? क्या हम उसे भी उतनी तवज्जो देते हैं जितनी किसी इंसान को या किसी इंसान की जिंदगी को? इन सवाल के जवाब सबके पास नहीं होंगे। हम जानते हैं कि पानी के बिना हम अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी हम इसे फिजूल खर्च कर देते हैं। हमारी पृथ्वी के सत्तर प्रतिशत भाग जल से डूबा हुआ है, लेकिन एक या दो प्रतिशत इसमें उपयोग करने लायक है। हमें जल को बहुत सहेज के रखने की जरूरत है, नहीं तो वह दिन दूर नहीं जब हम एक बूंद को तरसेंगे। पानी एक ऐसा साधन है या ऐसा धन है जिसे हम सहेज कर रखेंगे तभी हमारी आने वाली पीढ़ी उसका उपयोग कर पाएगी। जल है तो कल है। जल का संरक्षण, पानी की जरूरत हमारे जीवन भर है, इसलिए सबको बचाने के लिए केवल हम ही जिम्मेदार हैं। संयुक्त राष्ट्र के संचालन के अनुसार ऐसा पाया गया है कि राजस्थान में लड़कियां स्कूल नहीं जाती हैं क्योंकि उन्हें पानी लाने के लिए लंबी दूरी तय करनी पड़ती है। क्या करें, सोचिए, जिंदगी से खेला कर रहे हैं ना कि एक तरफ पानी की बूंद के लिए तरसते हैं और दूसरी तरफ पानी को बर्बाद करते हैं। ये कौन सा इंसाफ है? हम सबको खुली आंखों से ये देखना होगा कि जल सबके लिए आवश्यक है, हर एक प्राणी के लिए, खास तौर से मनुष्य, ठीक है, जो उनके पूरे दिन को खराब कर देती है, इसलिए उन्हें किसी और काम के लिए समय ही नहीं मिलता। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के सर्वेक्षण के अनुसार यह रिकॉर्ड किया गया है कि लगभग सोलह हजार छह सौ बत्तीस किसान, तेईस सौ उनहत्तर महिलाएं आत्महत्या के द्वारा अपने जीवन को समाप्त कर चुके हैं। हालांकि चौदह दशमलव चार प्रतिशत मामले सूखे के कारण घटित हुए हैं। इसलिए कह सकते हैं कि भारत और दूसरे विकासशील देशों में देशों में अशिक्षा, आत्महत्या, लड़ाई और दूसरे सामाजिक मुद्दों का कारण भी पानी की कमी है। पानी की कमी वाले क्षेत्रों में भविष्य पीढ़ी के बच्चे अपने मूल शिक्षा के अधिकार और खुशी से जीने के अधिकार को भी प्राप्त नहीं कर पाते हैं। जल संरक्षण के उपाय के लिए हमें सबसे पहले वर्षा के जल का संग्रह करना होगा। इसलिए देश में ज्यादा से ज्यादा वर्षा जल संचयन के प्रोजेक्ट शुरू करने होंगे। दैनिक कार्य में पानी का उपयोग कम करना होगा। विज्ञान की मदद लेकर सागर के खारे पानी को मीठा पानी में बदलकर इसका उपयोग करना होगा। ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाने होंगे। हमें जल संरक्षण के प्रति लोगों में जागरूकता बढ़ाने का प्रयास करना होगा, क्योंकि जल से ही जीवन है। जैसा कि हम जानते हैं कि पृथ्वी पर ज्यादातर पानी समुद्र के रूप में है और समुद्र के पानी में खारांश है। बढ़ती जनसंख्या के कारण पानी का उपयोग भी बढ़ता चला जा रहा है। शुद्ध जल बहुत सीमित मात्रा में है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण वर्षा ऋतु का चक्र भी असमतल हो गया है। एक सर्वे के अनुसार दुनिया में भारत जल संकट से गिरने वाला तेरहवां देश है। रिपोर्ट के अनुसार भारत में करीब दो लाख लोगों को शुद्ध जल नहीं मिलने के कारण वे अपनी जान गंवा देते हैं।
इस समय पता चलता है कि भावी पीढ़ी जल के संकट से गुजरने वाली है, इसलिए हमें वर्तमान समय में जल संरक्षण करने की आवश्यकता है। यदि ऐसा नहीं किया तो हम पछतावे का सबसे बड़ा कारण होगा। उपसंहार, जल संरक्षण के महत्व को हमें इस बात से समझ लेना चाहिए कि हमारी धरती पर स्वच्छ जल मात्र एक प्रतिशत बचा है। यदि हम इसी प्रकार जल का दुरुपयोग करते रहे तो आने वाली पीढ़ियों के लिए जल की भारी समस्या पैदा हो जाएगी। अतः जागरूक होने की आवश्यकता है और अपनी नैतिक जिम्मेदारी निभाते हुए सभी देशों को जल संरक्षण संरक्षण पर गंभीरता से प्रयास करना होगा, सोचना होगा। फिर भी भारत जैसे बड़े देश में कई ऐसे कल कारखाने हैं जो जल को प्रदूषित करने में अपनी अहम भूमिका निभा रहे हैं और प्रशासन उनके सामने लाचार प्रतीत दिखाई दे रहा है। इसलिए हम सबको मिलकर लोगों में जागरूकता फैलानी चाहिए और अपने नदियों, तालाबों को प्रदूषित होने से बचाना चाहिए। इसके अलावा हम सरकार से अनुरोध करें कि और भी सख्त नियम और कानून बनाए जाने चाहिए और जो भी व्यक्ति नियमों की अनदेखी करता है उस पर सख्त कार्रवाई भी की जानी चाहिए ताकि हम भविष्य के लिए पानी को बचा सकें। आशा करती हूँ आपने ध्यानपूर्वक ये जो पेपर है और सभी प्रश्नों को समझा है, सुना है और आप परीक्षाओं में इसी तरह से अपने उत्तर लिख कर आएंगे। बेटा, सबसे पहली बात, सबसे खास बात मैं आपसे ये कह रही हूं कि प्रश्न पत्र को ध्यान से पढ़ना, जल्दबाजी मत करना। जो भी निर्देश दिए हैं उनको ध्यानपूर्वक पढ़ना, ध्यान से पढ़ना, हर एक प्रश्न को ध्यान से पढ़ना, विकल्प अर्थात जो ऑप्शंस दिए हैं उन पर ध्यान देना। ऐसा नहीं है कि करना होंगे कोई दो प्रश्न और आप तीन के तीन कराओ या चार के चार कराओ और छोटे छोटे कराओ। अक्सर ऐसा हो जाता है कि जल्दबाजी में हम सोचते हैं अब क्या करें, कैसा करें, तो करते चले जाते हैं और देखते ही नहीं है। पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद उत्तर लिखना है, ठीक है। आशा करती हूँ इसी तरह से आप ध्यानपूर्वक पढ़ाई करेंगे। वीडियो देख लिया है और भी प्रैक्टिस के लिए आपको सभी प्रकार के वीडियोस हैं, वीडियोस देखिएगा और बने रहिएगा मैग्नेट ब्रेन्स के साथ। All the best.